कैसे हो सभी लोग? लाइव नजर आ रही हो या नहीं आ रही हो? हाय एवरीवन, बोलो यार, कोई तो बोलो, कोई तो बोलो। Okay fine, I guess I am live. तो आज हम लोग अपना एक्सक्रीटरी सिस्टम जो है वो करने वाले हैं। अमार एक्सक्रीटरी सिस्टम, अमार एक्सक्रीटरी सिस्टम हम लोग कंप्लीट करेंगे, ठीक है। फटाफट से सभी लोगों को एक बार मुझे लिंक सेंड करना पड़ेगा ताकि सभी लोग फटाफट से ज्वाइन कर लें। अच्छा, शायद अभी तक वो चेंज नहीं हुआ है ना, थंबनेल चेंज करना पड़ेगा। Okay ji, that's great, that's great. चलिए स्टार्ट करते हैं। तो कैसे हैं आप लोग? बीवी बच्चे टाइम पे खाना दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं? खाना दे रहे हैं टाइम पे? सब एकदम बढ़िया मस्त। चलो यार, बहुत अच्छी बात है यार, बीवी बच्चे भी खाने टाइम पे दे रहे हैं, और तो क्या ही चाहिए फिर अपने को ज़िंदगी में। बीवी बच्चे खाना टाइम पे दे रहे हैं, सेट है ज़िंदगी। चलो ओके यार, तो हम लोग को क्या करना है आज, अपना excretory products and their elimination, ये चैप्टर का वन शॉट हम लोगों के पास आज रहेगा। फटाफट से सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर दो, एक बार फटाफट से रिवाइज कर लाइक कर दो। अच्छा एक बात मुझे बताओ, एक बात मुझे बताओ सभी लोग फटाफट, एक छोटी सी बात मुझे तुम लोगों से पूछनी है। क्या हम लोग 2 दिन, कल और परसों, 2 दिन हम लोग हर चैप्टर का 1 बाय 1 करके टेस्ट ले लें? तुम लोग बताओ, 2 दिन में तुम लोगों को ब्रेक दे दूं, 2 दिन यहाँ पे यूट्यूब पे आगे क्लासेस ना लेके, जितनी भी हम लोगों की प्लांट फिजियोलॉजी हुई है और जितनी भी हम लोगों की अपना क्या हुआ है, एक तो प्लांट फिजियोलॉजी और दूसरा क्या हुआ है अपना, दूसरा अपना ये ह्यूमन फिजियो के जितने भी चैप्टर्स हुए हैं इनको हम लोग क्या करें, कंप्लीटली एक बार रिवाइज करें। यूट्यूब के ऊपर तो मैं एनसीआर सेशंस अपलोड कर दूंगी, ठीक है। यूट्यूब के ऊपर 2 दिन में जितने भी चैप्टर्स हुए हैं सभी के सभी चैप्टर्स के एनसीआर सेशंस अपलोड कर दूंगी एंड तुम लोगों का इन सभी के सभी चैप्टर्स का बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड एक मैं टेस्ट भी ले लूंगी। 2 दिन तो क्योंकि तुम लोग को सभी चैप्टर्स रिवाइज करने में लगेंगे, मिनिमम दो दिन तुम लोग को सभी चैप्टर्स रिवाइज करने में लगेंगे, ठीक है। अपने पास कितने दिन है, अपने पास 5 चैप्टर उसके और इस यूनिट में कितने हो चुके हैं, एक्सक्रीटरी सिस्टम हो चुका है, हम लोग के पास 4 हो चुके हैं, 9 चैप्टर्स। 9 चैप्टर्स का मतलब एक दिन अप्रोक्सीमेटली 5 चैप्टर और एक दिन अप्रोक्सीमेटली 4 चैप्टर्स, ठीक है। क्या ये डन रहेगा? क्या तुम लोगों को ये सही लग रहा है कि इसका हम लोग कल टेस्ट ले लें और एक 5 चैप्टर्स का टेस्ट हम लोग परसों ले लें और उसके बाद में तुम लोगों के पास में साथ में YouTube के ऊपर जितने भी एनसीआर सेशंस हुए हैं हर चैप्टर के एनसीआर सेशंस में अपलोड कर दूं? अगर आप लोग इस चीज़ से एग्री करते हो तो बोलो, क्योंकि देखो यार अब हम लोग आगे भागते जाएंगे और पीछे छोड़ते जाएंगे, उस चीज़ का कोई फायदा नहीं है, ठीक है, उस चीज़ का कोई भी फायदा नहीं है। इसीलिए अपन क्या करते चलते हैं, अच्छे से रिवाइज भी करते हुए चलते हैं और टेस्ट ले लेते हैं एक बार फिर से सभी चीज़ों का, उससे अपना काफ़ी मस्त ढंग से हो जाएगा। नीड है ना, इस चीज़ की ज़रूरत है ना? ओके जी डन, मैक्सिमम लोग बोल रहे हैं ठीक है कर देते हैं। एनसीआर सेशंस आप लोग के यूट्यूब के ऊपर अपलोड हो जाएंगे, साथ में टेस्ट का लिंक जो है वो भी आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अभी जैसे ही ये सेशन खत्म होगा, सेशन खत्म होते ही मैं आप लोगों को बता दूंगी कि हम लोगों के टेस्ट कब कैसे और कौन कौन से यूनिट के किस दिन होने वाले हैं। मैं एक बार उस हिसाब से सेट करके देख लूंगी, फिर आप लोग को बता दूंगी, ठीक है। ओके यार, great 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 great. ये क्या हो गया? Thank you, chapter शुरू होने से पहले thank you. चलो जी ओके गाइज, सो सबसे पहले मुझे बता दो फटाफट से हाउस the जोश। एक बार वीडियो को लाइक कर दो सभी लोग यार, एक बार वीडियो को लाइक कर दो और अपने बाबू सोना जादू टोना को एक बार सभी लोग शेयर कर दो ताकि एटलीस्ट 1000 लोग तो यहाँ पर कवर क्रॉस हो जाए। एक बार सभी लोग फटाफट से बाबू सोना जादू टोना को इसको शेयर कर दो फटाफट से, फटाफट से। कहाँ होगा कहाँ नहीं होगा वहां पे मैं आप लोग को बता दूंगी, टेस्ट कहाँ होगा कब होगा। इसके जस्ट बाद एक वीडियो आप लोग की अपलोड हो जाएगी, उस वीडियो को आप लोग चेक करना, वहां पे आपको इन्फॉर्म कर दी जाएगी हर चीज के बारे में, ठीक है। ओके जी, 15 लोग और चाहिए अपने को, 15 लोग और चाहिए, फटाफट से शेयर कर दो, 15 लोग को और बुला लो। चलो एकदम हाई जोश है, ग्रेट यार। अब अपने पास यहाँ पर क्या होता है, एनिमल्स क्या क्या एक्यूमुलेट करते हैं, हम लोगों की बॉडी में हम क्या क्या चीजों को एक्यूमुलेट अपन करते हैं। जो अमोनिया होता है, यूरिया एंड यूरिक एसिड, 3 चीजों के बारे में हम लोग मेनली बात करेंगे। सभी ऑर्गेनिजम्स की बात यहाँ पर हो रही है। अगर हम लोग किसी और ऑर्गेनिज्म की बात करें तो अपने पास क्या होता है, अमोनिया वहां पर एक्यूमुलेट होता है, किसी के अंदर यूरिया, किसी के अंदर यूरिक एसिड। तो इन सभी के सभी चीजें क्या ये हम लोगों के पास वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं? वेस्ट प्रोडक्ट्स को मुझे बाहर निकालने की जरूरत है या नहीं है? हाँ जी, मुझे वेस्ट प्रोडक्ट्स को बाहर निकालने की जरूरत है, बाहर निकालने की जरूरत है। चलो ठीक है, ग्रेट यार, हम लोग को इन वेस्ट प्रोडक्ट्स को बाहर निकालना है। अब जो अमोनिया होता है, अमोनिया सबसे ज्यादा टॉक्सिक होता है, most toxic and it requires large amount of H2O। इसको बहुत ज्यादा अमाउंट में H2O की जरूरत होती है। इसको अगर अपने को निकलवाना है तो बहुत ज्यादा H2O की जरूरत होती है। उसके बाद दूसरा होता है यूरिया एंड एक होता है यूरिक एसिड। यूरिक एसिड क्या होता है? सबसे कम टॉक्सिक, सबसे कम टॉक्सिक, तो इसको मिनिमम वाटर की जरूरत पड़ती है। तुम एक बात बताओ, मान लो ये तुम लोगों के पास कोई भी एक सरफेस है, एक पर्टिकुलर सरफेस ये तुम लोगों का है, यहाँ पे कोई ऐसी चीज चिपक गई जो बहुत ही ज्यादा टॉक्सिक है, उसको साफ करने के लिए अपने हाथ से साफ तुम लोग करोगे या फिर ऐसे पानी फेंक के मारोगे ताकि वो वहां से निकल जाए? तुम लोग खुद बताओ, तुम क्या करोगे? उसको अपने हाथ से ऐसे रगड़ रगड़ के ऐसे साफ करोगे, ऐसे साफ करोगे? नहीं करोगे ना, ऐसे पानी ऐसे फेंक दोगे ताकि वो जो भी चीज है वो डस्ट है वहां से निकल जाए। चलो ठीक है जी, तो अपने पास अमोनिया क्या होता है? सबसे ज्यादा टॉक्सिक होता है। अगर अपना अमोनिया सबसे ज्यादा टॉक्सिक है तो इसका मतलब हम लोगों को यहाँ पर किस चीज की जरूरत है? सबसे ज्यादा वाटर की जरूरत हम लोगों को यहाँ पर है। ओके, दूसरा अपने पास क्या है? Uric acid. Uric acid सबसे कम टॉक्सिक है। अगर सबसे कम टॉक्सिक अपने पास यहाँ पर है तो उस केस के अंदर हम लोगों को किस चीज की जरूरत होती है? मिनिमम H2O की जरूरत हम लोगों को होती है। किस चीज की जरूरत होती है? मिनिमम H2O की रिक्वायरमेंट हम लोगों को होती है। चलो जी, तो ammonia, urea and uric acid, तीन चीजें हो गई। यूरिया क्या हो गया? दोनों के बीच का। तीनों चीजें याद, क्या क्या होता है? सारे लोग मेरे साथ रिपीट करेंगे एक बार। Ammonia, urea, uric acid. Ammonia अपने पास क्या होता है? उसको सबसे ज्यादा अमाउंट में वाटर की जरूरत है, वो क्या होगा? सबसे ज्यादा टॉक्सिक होगा। दूसरा अपने पास है uric acid. Uric acid least toxic होता है, उसको मिनिमम अमाउंट में वाटर की जरूरत होती है, मिनिमम H2O required. Urea अपने पास क्या होता है? Moderate toxic. क्या तीनों की तीनों चीजें सभी लोगों को याद? और ये हमारे पास क्या होती है? नाइट्रोजनस फॉर्म्स होती हैं। चलो ठीक है, तुमने कहा दी सिर्फ यही चीजें थोड़ी ना निकालनी होती हैं अपने को, साथ में हमें CO2 भी हमारी बॉडी में एक्यूमुलेट हो जाता है, वो भी निकालने की ज़रूरत है। H2O भी हमारी बॉडी के अंदर बिना बात का स्वेटिंग होती है हम लोगों को, वो भी बिना बात का धक्के से निकालने की ज़रूरत है। और काफ़ी सारे आयंस भी हैं जैसे कि K, P, S, C, L, Na, काफ़ी सारे आयंस हैं वो भी हमारी बॉडी में धक्के से एलिमिनेट हो जाते हैं।
ठीक है, धक्के से एलिमिनेट हम लोग के पास हो जाते हैं। तो अमोनिया क्या एक्यूमुलेट कर, सॉरी एनिमल्स क्या क्या एक्यूमुलेट करते हैं, सभी लोग एक बार क्लियरली सोच के देखें क्या क्या एक्यूमुलेट करते हैं। हम लोगों के पास तीन नाइट्रोजनस फॉर्म्स, कौन कौन सी? Ammonia, urea, uric acid. एक बार मेरे साथ रिपीट करो, ammonia, urea, uric acid. Okay, कुछ और चीजें भी साथ में एक्यूमुलेट करता है, क्या क्या एक्यूमुलेट करता है? कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, कुछ आयंस, पोटेशियम, और हम लोग के पास phosphorus, sulphur, chlorine, sodium, chlorine, sodium. Done, इतना सभी लोगों को याद हो गया अच्छे से। ओके, नेक्स्ट पेज देखो। अब जो अमोनिया का एक्सक्रीशन है उसको क्या, अमोनिया, अमोनिया का मतलब अमोनोटेलिज्म, ठीक है। अगर यूरिया अपने पास है तो यूरियोटेलिज्म, ठीक है, और अपने पास यहाँ पे यूरिक एसिड है तो यूरिकोटेलिज्म। तीनों का नाम हम लोग को इजीली यहाँ पर पता चल रहा है। अगर अपने पास अमोनिया है तो अमोनोटेलिज्म, नेक्स्ट अपने पास क्या है? Urea, ureotelism, done. और अपने पास क्या है? यूरिक एसिड, तो यूरिक एसिड के अंदर हमारे पास क्या होगा? यूरिकोटेलिज्म। तीनों चीजें डन हो गई याद। ओके, अब तुम लोग एक खुद बात बताओ मुझे, एक खुद बात बताओ, अपने पास जो अमोनिया होता है वो क्या होता है? सबसे ज़्यादा उसको पानी की ज़रूरत होती है। अगर उसको सबसे ज़्यादा अमाउंट में पानी की ज़रूरत है, मतलब कुछ ऐसी उनके अंदर होता होगा जहाँ पे अपने पास जो पानी में रहने वाले चीज़ें हैं, पानी में रहने वाली चीज़ों के अंदर ही ये मिलता होगा, क्योंकि इसके रिमूवल के लिए वाटर की अपने को ज़रूरत होती है। तो bony fishes, aquatic amphibians, aquatic insects, ठीक है। एक चीज़ तुम लोग को बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज करेगी, और वो क्या कंफ्यूज करेगी? Marine fishes. तुम कहोगे मेराइन फिशेस, अरे ये तो पानी वाली चीज़ें हैं, मेराइन फिशेस तो पानी वाली चीज़ें हैं, पानी वाली चीज़ें अगर अपने पास यहाँ पर होंगी तो उस केस के अंदर मेराइन फिशेस तो अमोनिया वाले केस में आनी चाहिए थी। इसीलिए प्लीज़ उसको याद रखना, फिशेस तुम लोगों को हमेशा कंफ्यूज करेगी, फिशेस तुम लोगों को हमेशा कंफ्यूज करेगी, ठीक है। हाँ, तुम्हें क्या करेगी? हमेशा कंफ्यूज। इसीलिए प्लीज इस चीज का ध्यान रखना, एक जगह पर है बोनी फिशेस और दूसरी जगह पर है marine fishes. Marine fishes urea वाले केस में है और बोनी फिशेस, जबकि पता है अपने को क्या होना चाहिए, अगर हम लोग अपने ट्रिक से याद करें ना, तो अपने पास जो ये मेराइन फिशेस वाला था वो इस अमोनिया वाले में आना चाहिए था और बोनी फिशेस वाला उधर जाना चाहिए था। लेकिन इसको प्लीज सभी लोग ध्यान रखेंगे, bony fishes, aquatic amphibians and aquatic insects. बाकी तो सारी चीजें वाटर में रहने वाली हैं। एक्वाटिक एम्फीबियंस वो कहां पर आ गए? वो आ गए अमोनिया वाले केस में। और जो एम्फीबियंस टेरेस्ट्रियल हैं वो कहां पर आ जाएंगे? वो सीधी सी बात है, वो यूरिया वाले केस में। सिर्फ एक चीज आपको याद रखनी है, क्या याद रखनी है? मेराइन फिशेस यूरिया वाले केस में है और बोनी फिशेस अमोनिया वाले केस में है।
अमोनिया वाले केस में है, ठीक है, एक्वाटिक एम्फीबियंस, एक्वाटिक इंसेक्ट्स। क्या अमोनोटेलिज्म और दूसरा अपने पास यूरियोटेलिज्म, दोनों के दोनों केसेस के एग्जाम्पल आप लोगों को अच्छे से याद हो गए या नहीं हो गए? फटाफट से एक बार मेरे को बता दो। अब अमोनिया को ज्यादा पानी की जरूरत है, तो जो चीजें पानी में रहने वाली है वही इसके अंदर मिलेंगी। पानी में रहने वाली कौन कौन सी है अपने पास? Aquatic amphibians, aquatic insects, aquatic, और वो वाली थोड़ा धरती पे रहेगी। डन, ओके जी। नेक्स्ट अपने पास क्या है? अब जो अमोनिया होता है वो कैसा होता है? पानी में अगर है, पानी में इसका मतलब रेडिली सॉल्युबल होगा, सीधी सी बात है। अगर पानी में इजीली वो, उसको बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत है, अगर उसको बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत अपने पास यहाँ पर है तो उस केस के अंदर रेडिली सॉल्युबल वो होता है। तो एक्सक्रीशन किस फॉर्म में होगा? एक्सक्रीशन उनका होगा अमोनियम आयंस की फॉर्म में। अमोनिया हमेशा अमोनियम आयंस की फॉर्म में ही होगा। तो डिफ्यूजन अक्रॉस बॉडी सरफेस और गिल्स। एक बात बताओ, जब अमोनिया इतना ज़्यादा टॉक्सिक है, इतना ज़्यादा खतरनाक अपने पास है, तो क्या कोई भी चीज़ ऐसे अफोर्ड करेगी कि उसको पूरी बॉडी का एक चक्कर अंदर से लगवा के लेके आए और लगवा के लेके आने के बाद उसको फिर एक्सक्रीट आउट करें? क्या ऐसा कोई भी अफोर्ड करने वाला है? क्या कोई भी ऐसा चाहेगा? कोई भी ऐसा नहीं चाहेगा। तो इसीलिए क्या करेंगे, मान लो यहां बना, यहां बनते ही हम लोग क्या कर देंगे, उसको डिफ्यूजन से वहीं निकाल देंगे, भाई मेरी बॉडी के अंदर मत जाइयो, बहुत टॉक्सिक होता है तू, मेरी बॉडी में मत जाना। तो हम क्या करेंगे, उसको बॉडी सरफेस से ही या फिर गिल्स से ही डिफ्यूजन से कहेंगे टाटा बाय बाय, अंदर नहीं घुमाना मुझे, मेरे सारे के सारी चीजों को फेल कर देगा। ठीक है, ठीक है, ओके ओके जी। तो no significant role of kidneys in its removal, removal में किडनीज का कोई भी सिग्निफिकेंट रोल अपने पास यहाँ पर नहीं होता है। किडनीज तक तो हम पहुंचाएंगे ही नहीं, वहां तक हम पहुंचाना चाहेंगे ही नहीं, वहां तक हम लेकर जाना चाहेंगे ही नहीं। समझ रहे हो इस चीज़ को? क्योंकि अदरवाइज बिना बात अपने को दिक्कत हो जाएगी। याद इतना सभी लोगों को याद? क्या सभी लोगों को एक्सक्रीशन ऑफ अमोनिया के बारे में याद हो गया? सबसे पहले मैंने आपको क्या बोला, अमोनिया सबसे ज्यादा टॉक्सिक होता है, सबसे ज्यादा वाटर की जरूरत होती है, ठीक है। सबसे ज्यादा अगर वाटर की जरूरत होती है अपने पास तो कौन से उनके अंदर मिलेगा? जो खुद पानी में रहती हैं। पानी में कौन कौन रहते हैं? Aquatic amphibians, aquatic insects, bony fishes रहते हैं।
बोनी फिशेस रहते हैं, ठीक है। अमोनिया कैसा होता है? अमोनिया होता है रेडिली सॉल्युबल, उसका जो एक्सक्रीशन होता है वो अमोनियम आयंस की फॉर्म में, और साथ में क्या होता है, डिफ्यूजन से उसको टाटा बाय बाय खत्म, निकल जा, किडनी तक हम लोग तुझे नहीं पहुंचने देंगे, इसीलिए किडनी का इसके रिमूवल में कोई सिग्निफिकेंट रोल नहीं होता है। डन, इतना हो गया याद सभी लोगों को। क्या मैं अब आगे बढ़ सकती हूँ? चलो यार, नेक्स्ट अपने पास है excretion of urea. Excretion of urea हमारे पास क्या होगा? एक्सक्रीशन ऑफ यूरिया होगा यूरियोटेलिज्म। यूरियोटेलिज्म, तो यूरियोटेलिज्म एग्जांपल्स मैं ऑलरेडी आप लोग को याद करवा चुकी हूं, क्या क्या, terrestrial amphibians and marine fishes. तो अब ये वाला केस में यूरिया हमारे अंदर बनता है, हमारी बॉडी में यूरिया बनता है, ठीक है। तो अमोनिया जो मेटाबॉलिज्म से बना था, पहले हम उसको क्या करते हैं, पहले उसको यूरिया में कन्वर्ट करते हैं। कौन करता है? अपना लीवर। अपना लिवर पहले क्या करेगा, उसको यूरिया में कन्वर्ट करेगा, क्योंकि किसी भी हालत में हम नहीं चाहते कि अमोनिया हमारी बॉडी के अंदर इधर उधर घूम रहा हो, मेरी पूरी बॉडी को डैमेज करके निकल जाएगा। तो उसको पहले क्या कर लिया मैंने, यूरिया में कन्वर्ट कर दिया लीवर में। अब क्या करेंगे, अब ब्लड वहां से उसको उठा के लेके जाएगा, किडनीज तक फिल्टर आउट करेंगे, कुछ एक्सक्रीट हो जाएगा, कुछ किडनी के मेडुला में रह जाएगा ऑस्मोलैरिटी को मेंटेन करने के लिए। कैसे ऑस्मोलैरिटी मेंटेन होती है, कैसे नहीं होती है, इसके बारे में हम लोग आगे चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। तो अमार लीवर ने क्या किया, अमार लीवर ने क्या किया, अमार लीवर ने अमोनिया को यूरिया के अंदर कन्वर्ट कर दिया। डन। चलो एक बार फटाफट से यहां तक सारा रिवाइज, ये यूरिक एसिड भी कर लेते हैं। यूरिक एसिड के अंदर अपने पास क्या होगा, यूरिकोटेलिज्म। यूरिकोटेलिज्म ये सबसे कम टॉक्सिक होता है, सबसे कम पानी की जरूरत इसको होती है। तुम अब खुद सोच के देखो, तुम लोग अब खुद सोच के देखो, सबसे कम पानी की जरूरत होती है तो आसमान में उड़ जाएंगे, आसमान में अपन उड़ जाएंगे, पानी से सबसे दूर। पानी से मैं फिर भी पास हूं, मैं धरती पे रहती हूं, मैं पानी से फिर भी पास हूं, लेकिन इंसेक्ट्स, बर्ड्स वो सब ऊपर उड़ जाते हैं। रेप्टाइल्स बेचारों को रेंग रेंग के पानी के पास तक जाना पड़ेगा। तो भगवान ने क्या किया, भगवान ने सोचा कि एक ऐसा ही सिस्टम बना देता हूं कि इन लोगों को पानी की ज्यादा जरूरत पड़े ही ना। तुम खुद सोच के देखो भगवान कितनी मतलब अच्छे अच्छे तरीके से सोचते हैं चीजों को। अब उड़ने वाले को, जो पक्षी उड़ रहा है, उड़ता उड़ता जा रहा है, उसको नीचे पानी ढूंढने जाना पड़ता, इसीलिए उसको क्या कहा, चल भाई तेरे को पानी की जरूरत ही कम पड़ेगी, ठीक है। अब अपने पास रेप्टाइल्स हैं, वो बेचारे रेंग रेंग के रेंग रेंग के जाते, उनको भी क्या बोला, चल तुम्हें भी पानी की जरूरत कम पड़ेगी, राइट। तो इसीलिए रेप्टाइल्स में, बर्ड्स में, लैंड स्नेल्स में, इंसेक्ट्स के अंदर, इन सभी में मिनिमम वाटर का लॉस होता है। इसीलिए अपने पास यहां पर क्या हो गया, एक्सक्रीशन इसमें यूरिक एसिड की फॉर्म में होता है। मतलब तुम लोग देख रहे हो भगवान बायोलॉजिस्ट है, अंडर एस्टिमेट करके चल रहे थे तुम लोग। इसीलिए कभी भी बायो का पेपर हो ना और तुम ऐसे सोचो कि कुछ नहीं आता, अब भगवान से हेल्प मांगने से क्या ही होगा, यार वो बायोलॉजिस्ट है, वो बंदा हेल्प कर देगा तुम्हारी। इसलिए आज के बाद बायो में कुछ भी ना पढ़ के जाओ, एक बार उस भगवान से हेल्प मांग लेना, पक्का हेल्प होगी तुम्हारी, पक्का। ट्राई करके देखना, ठीक है। ओके, तो अपने पास यहाँ पे क्या हो गया यार, एक बार तुम लोग को सारा दोबारा से रिवाइज करवा देती हूँ। चैप्टर की हमने शुरुआत कैसे की थी, हम लोगों के पास हमने कहा था कि सारे के सारे एनिमल्स जो होते हैं वो अपनी बॉडी में कुछ ना कुछ एक्यूमुलेट कर लेते हैं। जैसे तीन चीज़ें, कौन कौन सी तीन चीज़ें? One is ammonia. Ammonia अपने पास क्या है? अमोनिया हम लोगों को एक्सक्रीशन को बोला जाएगा अमोनोटेलिज्म। किस किस में सबसे ज्यादा टॉक्सिक ये होता है, सबसे ज्यादा वाटर की जरूरत इसको होती है, तो किन ऐसी ही चीजों में मिलेगा जो पानी में रहती हैं, aquatic amphibians, aquatic insects, bony fishes. Ammonia क्या होता है? रेडिली सॉल्युबल होता है और एक्सक्रीशन इसकी किसके फॉर्म में होती है? इस एक्सक्रीशन होती है अमोनियम आयंस की फॉर्म में। आधे लोग तो कह रहे हैं दीदी मैं तो neet की प्रिपरेशन छोड़ रहा हूँ, जय जय भोलेनाथ की, बायो तो भगवान संभाल लेगा, दीदी जा रहे हैं हम तो क्लास छोड़ के, फिर आप क्यों ही पढ़ा रहे हो, आप क्यों ही पढ़ा रहे हो जब आधे घंटे से दिमाग खराब करते रहते हो, रोज आके बैठ जाते हो मुंह उठा के सड़ा हुआ यहाँ पे, 2 घंटा हमारा दिमाग खराब करते रहते हो, भगवान के भरोसे ही चले जाएंगे हम लोग, ठीक है। आधे कुछ लड़कियां जो सुंदर हैं कुछ ज्यादा ही वो तो ऐसे सोच रही हैं क्यों ना मैं भगवान को ही सेट कर लूँ, कैसा रहेगा, है ना, है ना। हाँ, सब समझती हूँ मैं। अरे लड़कों तुम भी सोच सकते हो, भगवानी भी तो होती है, भगवान की वाइफ भी तो होती है भगवानी, उस भगवानी बोलेंगे ना, क्या बोलेंगे, देवी, देवी माँ। ओके चलो, एक्सक्रीशन अमोनिया का हो गया हम लोग के पास। दूसरा अपने पास क्या होता है, यूरिया का। यूरिया वाले केस के अंदर अपने पास क्या होगा, यूरियोटेलिज्म हम लोग के पास होगा। तो किस किस में हो गया, टेरेस्ट्रियल एम्फीबियंस में, मेराइन फिशेस में। ये क्या करता है, अपने पास अमोनिया को किस में कन्वर्ट कर देता है, यूरिया के अंदर। तो ये क्या करेगा, ब्लड के अंदर फिर यूरिया रिलीज कर देगा, किडनी में पहुंचा देगा, वहां से एक्सक्रीट आउट हम लोग करवा देंगे। और यूरिक एसिड वाले केस के अंदर क्या हो गया, यूरिकोटेलिज्म, पैलेट्स की फॉर्म में, पेस्ट की फॉर्म में, किसमें, रेप्टाइल्स में, बर्ड्स में, लैंड स्नेल्स में, इंसेक्ट्स। डन, ठीक है, ओके। नेक्स्ट अपने पास क्या है, इनवर्टिब्रेट्स। मैम आप बहुत गोरे हो, कौन सा सोप यूज करते हो? सलाइवा यूज करती हो यार, रोज सुबह उठ के तो भी कर, ठीक है, हो जाएगा, गोरा हो जाएगा। काम क्या कर, ऐसे कटोरी लेके रोज सुबह सलाइवा निकाला अपना और फिर उसको ऐसे रखा, मुंह पे लगा लिया कर ऐसे मस्त, एकदम मस्त। मुझे मत कहना, छी छा मत करना, ठीक है? हाँ ऐसे ही करना कल से, अदरवाइज ये क्वेश्चन पूछने बंद कर दे, मैं ऐसे ही आंसर दूंगी। इनवर्टिब्रेट्स, अब इनवर्टिब्रेट्स अपने पास क्या होते हैं, उनके जो एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स होते हैं वो सिंपल से ट्यूबुलर फॉर्म में अपने पास होते हैं, ट्यूब्स की फॉर्म में अपने पास यहाँ पर होते हैं। तो इनवर्टिब्रेट्स के अंदर जो एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स हैं वो कैसे हैं, सिंपल ट्यूबुलर। डन, ओके जी। तो प्रोटोनेफ्रिडिया या फिर flame cells in Platyhelminthes, conifers, Annelida, cephalochordates, जैसे कि अपने पास amphioxus, primary concerned with osmoregulation. ठीक है, बिल्कुल आसानी से करो। क्या अपने पास है, ध्यान से इनको याद करना है। इनवर्टिब्रेट्स के अंदर जो एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर होते हैं वो सिंपल ट्यूबुलर होते हैं, ट्यूबुलर होते हैं, हम लोग के पास ट्यूब के फॉर्म में अपने पास होते हैं। तो ठीक है, अपने पास क्या हो गया, प्रोटोनेफ्रिडिया या फिर फ्लेम सेल्स। प्रोटोनेफ्रिडिया या फिर फ्लेम सेल्स किसके अंदर, प्लेटीहेलमिन्थीज के अंदर, कॉनिफर्स में, एनालिड्स में, सिफेलोकॉर्डेट्स में। प्रोटोनेफ्रिडिया। प्रोटोनेफ्रिडिया के बाद नेक्स्ट क्या आएगा, प्रोटोनेफ्रिडिया के बाद आएगा नेफ्रिडिया। नेफ्रिडिया किसमें होगा, अर्थवर्म में और दूसरे एनालिड्स में। Malpighian tubules, antennal glands, green glands हो गए। और उसके बाद बात करेंगे ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम के बारे में। उससे पहले अपन ये चीजें याद करते हैं, क्या क्या था पहले चलो याद करते हैं। पहले अपन नाम याद करते हैं। सबसे पहला नाम याद करो protonephridia, protonephridia, next nephridia, protonephridia, nephridia, Malpighian tubule, antennal glands. Protonephridia and nephridia, दोनों चीजें साथ साथ याद, protonephridia, nephridia, protonephridia and nephridia. दूसरा अपने पास क्या है अब, माल्फीजियन ट्यूब्यूल्स और एंटीनल ग्लैंड्स। तुम लोग यहाँ पे ना कॉकरोच को इमेजिन करके देखो, कॉकरोच को इमेजिन करके देखो, तो कॉकरोच के अंदर माल्फीजियन ट्यूब्यूल ऑटोमेटिकली तुम लोग को याद आ जाएगा। उसके कुछ एंटीने भी होते हैं, तो एंटीनल ग्लैंड्स, एंटीनल ग्लैंड्स। चार चीजें हो गई, मेरे साथ एक बार सभी लोग रिपीट करेंगे फटाफट से। Protonephridia, nephridia, Malpighian tubules, antennal glands. Protonephridia, nephridia, Malpighian tubules, antennal glands. Protonephridia, nephridia, Malpighian tubules, antennal glands. ठीक है, अब प्रोटोनेफ्रिडिया के बाद अपने पास है नेफ्रिडिया। ये किसके अंदर होगा, अर्थवॉर्म में और थोड़े एनालिड्स के अंदर। कुछ एनालिड्स के अंदर अपने पास ये नाइट्रोजनस वेस्ट निकालते हैं और फ्लूइड और आयनिक बैलेंस को ये मेंटेन करते हैं। सीधी सी बात है, आयनिक बैलेंस को तो हर कोई मेंटेन करके रखेगा। अपना एक्सक्रीटरी सिस्टम के अंदर मेनली हम लोग को आयनिक बैलेंस के बारे में भी ध्यान रखना होता है। जब अपन आगे चैप्टर पढ़ेंगे तो अपन देखेंगे भी कि कैसे हमें आयनिक बैलेंस को मेंटेन करके रखना है। तीसरी चीज़ अपने पास क्या है, माल्फीजियन ट्यूब्यूल्स। माल्फीजियन ट्यूब्यूल्स कहते ही तुम्हें क्या याद आएगा, अपना कोकरू। कोकरू हम लोग का हो गया, और कोकरू के बचे हुए जितने भी भाई होंगे मोस्ट ऑफ the insects.
Most of the insects. तो ये क्या करते हैं, नाइट्रोजनस वेस्ट का रिमूवल करते हैं, ऑस्मो रेगुलेशन यहाँ पर होता है। एंटीनल ग्लैंड्स या फिर ग्रीन ग्लैंड्स, ये कहाँ पर अपने पास होंगे, क्रस्टेशियंस में, प्रॉन्स के अंदर। और फाइनली अपने पास है वर्टिब्रेट्स में किडनीज, जो कि कॉम्प्लेक्स ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होता है। ये किसी को भी याद करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ऑटोमेटिकली आप लोगों को याद है, ठीक है। दूसरा अपने पास क्या है, एंटीनल ग्लैंड्स। एंटीनल ग्लैंड्स किसके अंदर होंगे, एंटीने अपने फंसे हुए होंगे। तुम लोग सोच के देखो, क्रस्ट के अंदर क्रस्टेशियन प्रॉन अपने पास यहाँ पर हो गया। नेक्स्ट है माल्फीजियन ट्यूब्यूल। माल्फीजियन ट्यूब्यूल कहते ही आप सबको पता है ऑस्मो अपना कोकरू भाई आएगा, ठीक है। अपना कोकरू कहाँ पे आएगा, माल्फीजियन ट्यूब्यूल के अंदर आएगा, ठीक है। नेफ्रीडिया किसके अंदर हो गया, थोड़ी सी डेवलप्ड चीजों में, एनालिड के अंदर और अर्थवर्म के अंदर, और बाकी बचे हुए अनवर्टिब्रेट्स जितने भी तुम लोग के बचे उन सब में प्रोटोनेफ्रीडिया डाल देना। ये अगर किसी को याद नहीं हो रहा ना तो इसको सोचना कि जितनी भी इनिशियल वाली चीजें थी ना, थोड़ी सी वो इनिशियल होनी चाहिए, बाकी सबको क्या करना, प्रोटोनेफ्रीडिया में डाल देना। और नेफ्रीडिया के अंदर किस किस को डालोगे, अर्थवॉर्म को, एनालिड्स को। किस किस को, अर्थवॉर्म को, एनालिड्स को इसके अंदर तुम लोग डालोगे। माल्फीजियन ट्यूब्यूल हम लोग के पास हो गया। माल्फीजियन ट्यूब्यूल किसके अंदर होगा, मोस्ट इंसेक्ट्स के अंदर, कॉकरोचेस के अंदर, कोकरू के अंदर अपने पास माल्फीजियन ट्यूब्यूल। एंटीनल ग्लैंड्स या फिर ग्रीन ग्लैंड्स किसके अंदर होंगे, क्रस्टेशियन में या फिर प्रॉन्स हम लोग, फॉर एग्जाम्पल प्रॉन्स हम लोग के पास यहाँ पर हो गया, प्रॉन्स हम लोग के पास यहाँ पर हो गया। Is that clear to you all और नॉट? फटाफट से मुझे इतना बता दो, क्या सभी लोगों को याद हो गया ये एग्जाम्पल? सभी लोगों को याद हुए कि नहीं हुए? क्या सभी लोगों को, हम लोगों के पास एमोनोटेलिज्म, यूरिकोटेलिज्म, यूरियोटेलिज्म, वो चीजें याद? क्या सभी लोगों को ये सारे के सारे एग्जाम्पल अपने पास याद, प्रोटोनेफ्रीडिया में, नेफ्रीडिया में, माल्फीजियन ट्यूब्यूल में एंड एंटीनल ग्लैंड्स में, क्या ये भी याद? अब बात करते हैं ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम की। इस चैप्टर में हम लोग इन्हीं चीज़ों के बारे में मेनली बात करने वाले हैं, इन्हीं चीज़ों के बारे में मेनली बात करने वाले हैं। तो अपने पास यहाँ पर क्या हो गया, हम लोगों के पास यहाँ पर हो गया human excretory system, human excretory system done. तो ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम अपने पास क्या होता है, इसके अंदर होती है किडनी का पेयर, किडनी का एक पेयर अपने पास यहाँ पर हो गया, अ पेयर ऑफ यूरिटर्स। तुम लोग को सबको पता है यार अपने पास क्या होती है, रुको, एक किडनी होती है, ये है हमारी किडनी, मेरी किडनी पे कोई हंसेगा नहीं, अमार किडनी। फिर अपने पास क्या होता है, एक यूरिटर का पेयर अपने पास यहाँ पर होता है और एक यूरिनरी ब्लैडर। मैं उल्टा बना रही हूँ, ठीक है, कोई कहेगा नहीं कि यूरिनरी ब्लैडर नीचे होता है, नीचे मैंने जगह नहीं छोड़ी। यूरिनरी ब्लैडर अपने पास हो गया और एक यूरिथ्रा, ये लास्ट पोर्शन, ये उल्टा है, ये लास्ट पोर्शन क्या हो गया हम लोग के पास, यूरिथ्रा हो गया, ये यूरिथ्रा हो गया।
डन। तो क्या होती है अपने पास, हमारे एक्सक्रीटरी सिस्टम के अंदर क्या क्या होती है? हमारी एक्सक्रीटरी सिस्टम के अंदर किडनीज होती हैं। मैं नेशनल लेवल ड्राइंग कंपटीशन के अंदर फर्स्ट आई थी जब मैं छोटी थी ना। I know मेरी ड्राइंग बहुत अच्छी है, ठीक है, बना लेना जैसे भी हो बना लेना, ठीक है, ओके। तो देखो अब फटाफट से अपने पास यहाँ पर क्या हो गया, ये हो गई हम लोगों की किडनीज, ये क्या हो गई हम लोगों की किडनीज। किडनीज के बाद ये अपनी क्या है, ये है हमारी यूरिटर, और ये अपनी क्या है, urinary bladder and urethra, and urethra, ठीक है। एंड क्या हो गया हम लोग के पास, यूरिथ्रा। तो ये हमारे पास क्या होता है, this is human excretory system. दो अपने पास क्या है, किडनीज हैं, किडनीज में से यूरिटर निकल रही हैं, यूरिटर में नीचे यूरिनरी ब्लैडर एंड यूरिथ्रा। अब तुमने कहा किडनीज के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। तो जो किडनी अपने पास होती है, किडनी हमारे पास होती है, वो कैसी होती है, रेडिश ब्राउन। कैसी होती है, रेडिश ब्राउन हम लोग के पास यहाँ पर होती है, बीन शेप की। दिख रही है तुम लोग को बीन? दीदी बीन तो दिख नहीं रहा, ये तो पता नहीं बांसुरी दिख रही है हमें तो, पूरी बीन तो दिख नहीं रही, बांसुरी दिख रही है हमें। देख लो यार, इसको धक्के से बीन बना लो, अगर बीन शेप की नहीं दिख रही तो बना लो यार, इसको बीन बना लो, इमेजिन कर लो यार, इमेजिन। मैथ वाले बहुत इमेजिन करते हैं, आज बायो वाले भी इमेजिन करेंगे कि ये हमारे पास बीन शेप है, ये शेप बीन शेप है, ठीक है। तो अपने पास क्या हो गया, जो किडनी होती है वो क्या होती है, बीन शेप की होती है। कितनी कितनी लेंथ, 10 से 12 सेंटीमीटर हमारे पास क्या हो गया, उसकी लेंथ हो गई। 5 से 7 सेंटीमीटर इसकी विड्थ होती है, 2 से 3 सेंटीमीटर ये क्या होती है, थिक। 2 से 3 सेंटीमीटर थिक, 5 से 7 सेंटीमीटर विड्थ और 10 से 12 सेंटीमीटर इसकी लेंथ होती है। तो हम लोगों के पास यहाँ पे 120 टू 170 ग्राम इसका वेट होगा। अब तुम लोग को साफ साफ दिख रहा है इनर कनकेव सरफेस, यहाँ पे हम लोग के पास एक कनकेव सरफेस है, उसके अंदर क्या होगा, यहाँ पे एक नोच होगी जिसके अंदर अपने पास होगा हाइलम, और यहाँ पर जितनी भी ब्लड वेसल्स हैं, जितनी भी नर्व्स हैं और जो यूरेटर है वो सब की सब यहीं से एंट्री मार रहे होते हैं, सब के सब यहीं से एंट्री मार रहे होते हैं। तो सबसे पहले हमने किसके बारे में बात की, human excretory system. Human excretory system के अंदर अपने पास यहाँ पर क्या होता है यार, हम लोगों के पास क्या होंगी, दो किडनीज। फटाफट कम ऑन गाइस, मेरे साथ सभी लोग रिपीट करेंगे। हमारे पास क्या होंगी, दो किडनीज होंगी। दो किडनीज के बाद अपने पास यहाँ पर क्या होंगी, यूरेटर हमारे पास होगी। यूरेटर के बाद ये क्या है, यूरिनरी ब्लैडर है। यूरिनरी ब्लैडर के बाद नीचे क्या हो गया, वो हो गया हम लोगों का यूरेथ्रा।
वो क्या हो गया हम लोग का? यूरेथ्रा यहाँ पर हो गया, हो गया कि नहीं हो गया? Done, okay great. उसके बाद अपने पास क्या है? उसके बाद हम लोग के पास है किडनी। किडनी के अंदर क्या होगा हम लोग के पास? रेडिश ब्राउन कलर की होती है। कैसे कलर की? रेडिश ब्राउन कलर की अपने पास यहाँ पर होती है। रेडिश ब्राउन कलर के अंदर अपने पास यहाँ पर क्या है हम लोग के पास? ये एक अपने पास यहाँ पे एक नोच है, हाइलम यहाँ पर इसको हम लोग कहेंगे। और इसी में से अपने पास क्या करती हैं, जितनी भी ब्लड वेसल्स हैं, जितनी भी नर्व्स हैं और जो यूरेटर है वो इधर से ही किडनी के अंदर एंट्री मारेंगी, इधर से ही निकलेंगी, इधर ही सारे काम हो रहे होंगे। क्या सभी लोगों को इतना पेज, ये वाला पोर्शन सभी लोगों को याद हो गया? नहीं हो गया? फटाफट से मुझे बता दो, फटाफट से मुझे बता दो। गेमर साहब बताओ, याद हुआ कि नहीं हुआ? कैसे कैसे नाम रखते हो ना तुम लोग। डन, याद? फिर से इमेजिन करते हैं लास्ट बार। अपने पास क्या है? ये है हमारी दो किडनीज। ये क्या है? ये हैं दो किडनीज। किडनीज से क्या निकल कर आ रहे हैं? दो यूरेटर निकल कर आ रहे हैं। ये हमारे पास क्या है? हमारा यूरिनरी ब्लैडर। और यूरिनरी ब्लैडर के बाद नीचे पोर्शन पर अपने पास क्या होगा? ये होगा हम लोगों के पास यूरेथ्रा। यूरेथ्रा। डन डन, ठीक है, यूरेथ्रा अपने पास हो गया। नेक्स्ट अपने पास क्या है? नेक्स्ट हम लोगों के पास यहाँ पर क्या है? किडनी। किडनी कैसी होती है अपने पास? कैसे कलर की? रेडिश ब्राउन कलर की। रेडिश ब्राउन कलर के बाद अपने पास यहाँ पर क्या होगा? बीन शेप की यहाँ पे होगी। इसके अंदर क्या होगा? एक यहाँ पे नोच होगी, हाइलम हम लोग के पास होगा, जिसके अंदर किस किस चीज की एंट्री हो रही होती है? यूरेटर की, नर्व्स की, ब्लड वेसल्स की, इन सभी चीजों की एंट्री अपने पास हो रही होती है। मेरा नाम गगन है, गगन है, गगन है, तो गगन लिखो ना पूरा, मतलब गगन गेमर क्यों लिखा है, हैं? neet वीट लिखो कुछ। डन, चलो याद सभी लोगों को। ओके जी, आगे बढ़ते हैं। अब लोकेशन कहाँ पर होगी? लोकेशन होती है यहाँ पीछे। कहाँ पे होती है? पीछे हम लोग के पास होती है। तो last thoracic and third lumbar vertebra. Last thoracic, जो थोरेसिक वर्टिब्रा मेरे हैं, last thoracic and third lumbar, lumbar वाले पोर्शन में, थर्ड लंबर वाले पोर्शन में closed to inner dorsal wall in abdomen cavity. कौन सी कैविटी में? एब्डोमेन कैविटी के अंदर। और सबसे पहले अपने पास यहाँ पे क्या होगा? इनर, इनर, इनर होगा ना हम लोग के पास, inner dorsal wall, inner dorsal wall के अंदर। सीधी सी बात है, डोर्सल वॉल के पास।
चलो, तो रीनल पेल्विस हमारे पास अब क्या होता है, अब हम लोग के पास यहाँ पे ये हाइलम था, हाइलम के अंदर यहाँ पे अपने पास होंगे रीनल पेल्विस। प्रोजेक्शंस होती हैं जिनको क्या बोला जाता है, अब तुम सोच के देखो इनको क्या बोला जाएगा, इनको तुम बोलोगे केले, कैल्विस, कैलिसिस, केलिसिस, कैलिसिस, केले, केले हैं ये हमारे, केले हैं, केले हैं ये हमारे, प्रोजेक्शन कॉल्ड एज कैलिसिस। इनको क्या कहेंगे हम लोग, इनको हम लोग कहेंगे, जिन क्या कहेंगे, कैलिसिस। ठीक है, ओके जी। तो देखो अब फटाफट से दोबारा देखो, लास्ट थोरेसिक या फिर थर्ड लंबर वर्टिब्रा हम लोग के पास यहाँ पर हो गया, close to inner dorsal cavity. क्या हम लोग के पास पीछे एब्डोमिनल कैविटी के अंदर इनर डोर्सल वॉल जो है, डोर्सल मतलब पीछे वाली, और वॉल के अंदर ही होगा तो इनर डोर्सल वॉल उसके पास में बैठा हुआ है एब्डोमेन कैविटी के अंदर। ये अपने पास क्या है यहाँ पे, हाइलम। हाइलम के बाद अपने पास क्या होगा यहाँ पे, ब्रॉड फनल शेप के, जिसके अंदर क्या होंगे, कैलिसेस अपने पास होंगे, कैलिसेस अपने पास होंगे। और किडनी को भी अपन को कवर करवा के रखना है, तो किडनी को कौन कवर कर रही होगी, एक टफ कैप्सूल उसको कवर कर रही होगी। तो टफ कैप्सूल हम लोगों की आउटर लेयर यहाँ पर बना रही है। क्या ये वाला पेज भी सभी लोगों को याद, उसकी सिचुएशन कहाँ पर होगी और उसके अंदर अपने पास उसकी कवरिंग कौन कौन कर रही होगी। किडनी का स्ट्रक्चर देखना है अपने को बेसिकली, ठीक है, ओके। तो दो जोन्स हम लोगों के पास होते हैं, कौन कौन से दो जोन्स होते हैं, एक अपने पास होता है आउटर जोन, एक क्या होता है, एक होता है हम लोगों के पास इनर जोन। एक क्या होता है आउटर, एक क्या होता है हम लोगों के पास इनर, ठीक है, एक आउटर दूसरा इनर। हर जगह पर ऐसे ही होगा, हर जगह पर ऐसे ही होगा, एक आउटर जोन होगा, एक इनर जोन। सभी के अंदर क्या होता है, एक होता है कॉर्टेक्स, एक होता है मैड्यूला। कुछ लोगों को याद ही नहीं रहता कौन सा कौन सा अपने पास आउटर होगा कौन सा इनर होगा। देखो मैं याद रखवाती हूँ, तुम लोगों के घर में कार कहां पर खड़ी करते हो, आउटर पोर्शन के अंदर खड़ी करते हो या इनर पोर्शन के अंदर? तो इसका मतलब तुमने कहा घर के बाहर कार खड़ी करते हैं, आउटर पोर्शन में खड़ी करते हैं, तो कोरटेक्स, कॉर्टेक्स, कार्टेक्स, कॉर्टेक्स, ठीक है, फर्स्ट। दूसरा अपने पास क्या हो गया, इनर पोर्शन। मी, तुम कहां पर होते हो, अंदर बैठे होते हो कि बाहर बैठे होते हो? मी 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 अंदर, अंदर इनर, तो इनर क्या हो गया, इनर वाला पोर्शन हम लोग के पास हो गया मेडुला। तो दो जोन्स अपने पास होते हैं, outer zone, inner zone. Outer zone अपने पास क्या होगा, कॉर्टेक्स। इनर जोन हम लोग के पास क्या होगा, me. Me means medulla, me means medulla, ठीक है। तो हम लोगों के पास यहाँ पर क्या हो गया यार, आउटर कॉर्टेक्स अपने पास है। तो कॉर्टेक्स के अंदर क्या थे, काफी सारे कॉलम्स अपने पास थे, between pyramid, renal columns, column of Bertini, यहाँ पर इसको बोला जाएगा Bertini, Bertini, columns of Bertini, Bertini, बरबरटीनी, भरटीनी, भर दे, अंदर भर दे, अंदर भर दे, बर्टीनी, भर दे, कार को अंदर भर दे, भरटीनी, बर्दीनी, बर्टीनी, ठीक है, ओके। दूसरा अपने पास क्या है, मेडुला। मेडुला के कौन सा पोर्शन है, अंदर वाला पोर्शन है। इसके अंदर क्या होता है, मांस। अंदर तुम मोटे मोटे हुए पड़े हो लॉकडाउन के अंदर, तो मांस कहाँ पड़ा हुआ है, मांस अच्छा खासा। बाहर तो पिरामिड्स पड़े हैं, बाहर तो काफी सारे पिरामिड्स पड़े हैं, पिरामिड से तुम लोगों ने अपना पूरा घर का प्रोटेक्शन बना रखा है, ठीक है, ठीक है। और ये अपने पास क्या हो गया, कॉनिकल मासेस अपने पास यहाँ पे, मासेस कहाँ पड़े हैं, अंदर मेडुलरी पिरामिड्स के अंदर, प्रोजेक्ट इनटू कैलिसेस। जो हमारे पास यहाँ पर ये कैलिसेस थे उनके अंदर क्या कर रहे होते हैं, प्रोजेक्ट कर रहे होते हैं। बाहर झांक के देखते रहते हो तुम लोग हर टाइम पे, बाहर झांक के देखते रहते हो तुम लोग हर टाइम पे। तो अपने पास यहाँ पे क्या हो गया यार, हम लोगों के पास यहाँ पे दो जोन्स होते हैं। फटाफट से एक बार याद करो, फटाफट से याद करो एक बार। एक अपने पास क्या है, outer cortex, outer cortex, inner medulla. Cortex अपने पास है, वहां पर क्या होंगे, रीनल कॉलम्स हम लोगों के पास होंगे, तो कॉलम ऑफ बर्टनी हम लोगों के पास हो गया। और मेडुला वाले रीजन के अंदर वहां मास पड़ा हुआ है, कॉनिकल मासेस जो धक्के से कहां घुसा हुआ है, कैलिसेस के अंदर घुसा हुआ है। मेडुलरी पिरामिड्स अपने पास होते हैं, कैलिसेस के अंदर वो प्रोजेक्टेड है। तो मेडुला में है तो मेडुलरी पिरामिड्स। नेफ्रॉन्स, नेफ्रॉन्स क्या होते हैं, जो अपना मेन फंक्शनल यूनिट है किडनी का, वो नेफ्रॉन्स होते हैं। 1 मिलियन होते हैं, 1 million, can you guys imagine, 1 million. इसके दो पार्ट होंगे, कौन कौन से दो पार्ट होंगे हम लोगों के पास, एक अपना ग्लोमेरुलस, एक तो हम लोगों का क्या हो गया, ग्लोमेरुलस हो गया, दूसरा रीनल ट्यूब्यूल, दूसरा रीनल ट्यूब्यूल। अब देखो एक बार फटाफट से दोबारा से रिवाइज करवा रही हूँ, क्या है ये है मेरी किडनी। कैसी होती है, बीन शेप्ड होती है। हल्का सा हम लोगों के पास यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे एक छोटा सा नोच होता है, उसके अंदर अपना हाइलम, सॉरी यूरिटर, हाइलम बोलेंगे हम उसको, वहाँ पे यूरिटर भी एंट्री मार रहा है, ठीक है। यहाँ पे ही हमारी ब्लड वेसल्स भी एंट्री मार रही हैं, नर्व्स भी यहीं पर एंट्री मार रही हैं। तो रीनल आर्टरी, रीनल when, ये ब्लड वेसल्स हमारे पास हो गई, यूरिटर, डॉर्सल एओर्टा, ये सारे नाम याद, चलो ठीक है। किडनी के ऊपर क्या बैठा होता है, किडनी के ऊपर बैठा होता है adrenal gland, this is inferior vena cava, चलो ठीक है, ये भी तुम लोगों को याद हो गया, ये भी याद हो गया, ये भी याद, ये भी याद, ये तो किडनी है ही। नीचे यूरिनरी ब्लैडर और नीचे यूरेथ्रा, याद। अब आपको क्या याद रखना है, अब हम लोगों को थोड़ा सा किडनी के अंदर घुसते हैं। किडनी के अंदर घुसेंगे तो मैंने क्या बोला, मैंने बोला आपके दो रीजन्स होते हैं, कौन से, एक होता है बाहर वाला, एक हम लोग के पास होता है बाहर वाला रीजन। बाहर वाला रीजन कौन सा होगा, बाहर वाला रीजन होगा अपने पास ये वाला, बाहर है, बाहर क्या खड़ी करते हो, कार खड़ी रखते हो, तो कॉर्टेक्स। अंदर तुम लोगों के पास क्या है, अंदर तुम लोगों के पास तुम बैठे होते हो, अंदर वाले रीजन में मी बैठे हैं, मी बैठे हैं मतलब कौन सा रीजन हो गया, मेडुला।
अब देखो कॉर्टेक्स के अंदर अपने पास क्या क्या है। कॉर्टेक्स के अंदर हम लोगों के पास यहाँ पर होते हैं renal columns, column of Bertini, column of Bertini, column of Bertini. और इस वाले केस के अंदर क्या आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा है, सबसे पहले यहाँ जैसे ही एंट्री हमने मारी, इस रीजन को मैंने बोला पेल्विस, पेल्विस। और अपने मेडुला रीजन के अंदर क्या है, मेडुलरी पिरामिड्स हैं, कॉनिकल मासेस हैं जो कि कैलिसेस के अंदर प्रोजेक्ट कर रहे हैं। क्योंकि जैसे ही हम रीनल पेल्विस में घुसे थे, हम लोग के पास वहां पर हाइलम थी, कैलिसेस हमारे पास यहाँ पर थे। इसका मतलब तीन चीजें हो गई। लास्ट टाइम रिवाइज कर लो बिल्कुल, क्या क्या अपने पास है। ये क्या है हम लोगों के पास, ये हम लोग के पास यहाँ पर है पेल्विस रीजन। पेल्विस रीजन के अंदर यहाँ पे अपने पास क्या है, कैलिसेस है। उसके बाद हमने दो पार्ट्स में बांटा, कौन कौन सा, outer cortex, inner medulla. Outer cortex, outer cortex, inner medulla. Cortex वाले रीजन के अंदर अपने पास क्या होगा, कॉर्टेक्स वाले रीजन के अंदर हम लोगों के पास काफी सारे पिरामिड्स होंगे, कॉलम ऑफ बर्टिनी होगा, अंदर मासेस पड़े हैं, मेडुलरी पिरामिड्स पड़े हैं, तो कॉनिकल मासेस अंदर कैलिसेस के अंदर, ये अंदर हैं, ये अंदर है, यहाँ कैलिसेस हैं। तो क्या तुम्हें नहीं लगता कि ये दोनों आपस में इंटरकनेक्टेड हैं, तो ये आपस में एक दूसरे के अंदर प्रोजेक्ट भी कर रहे होंगे, एक दूसरे के अंदर प्रोजेक्ट भी कर रहे होंगे। तो हम लोग के पास क्या हो गया, ये एक दूसरे के अंदर प्रोजेक्ट भी कर रहे हैं। तो अपने पास यहाँ पर क्या होता है, प्रोजेक्ट इनटू कैलिसेस, कैलिसेस में ये प्रोजेक्ट कर रहे हैं। डन। क्या सभी लोगों को पूरा का पूरा स्ट्रक्चर याद हो गया? देखो दोबारा से, ये अपने पास क्या है, this is our pelvis region. Pelvis region के अंदर ये हमारे पास क्या है, ये है हमारे कैलिसेस। अब अपने पास दो रीजन है, कौन कौन से, outer cortex, inner medulla. Medulla में क्या है, काफी सारा मास पड़ा हुआ है, मेडुलरी पिरामिड्स पड़े हुए हैं। बाहर की कवरिंग कौन कर रहा है, रीनल कैप्सूल कर रहा है। क्या सभी लोगों को याद हो गया या नहीं हो गया, एक बार फटाफट से मुझे बता दो यार, ताकि अब मैं आगे बढ़ सकूं। एक ही चीज को मैं 5 से 6 बार रिवाइज रिपीट कर चुकी हूँ कि हम लोग के पास कहाँ पे कॉर्टेक्स होगा, कहाँ पे क्या होगा, कैसे होगा, कैसे नहीं होगा। नोट्स कहाँ पर मिलेंगे? नोट्स मेरे टेलीग्राम के ऊपर भेज दिए जाएंगे यार, मैं तुम लोग को अभी भेज ही देती हूँ इनफैक्ट, ठीक है। ये लो भेज दिए, खुश खुश। तो ये क्या सभी लोगों को इतना याद हो गया जहां तक मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ? तो टेलीग्राम का नाम है Rakshita Singh, Rakshita Singh नाम से आप लोग ज्वाइन कर सकते हो।
चलो ग्रेट, अब आगे बढ़ते हैं यार। आगे हम लोग के पास और भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पोर्शंस हैं। तो अब हम लोगों का मेन नेफ्रॉन के बारे में बात करना स्टार्ट करते हैं। मेन टॉपिक के ऊपर अब अपन आना स्टार्ट करते हैं। नेफ्रॉन जो हम लोगों के पास होगा, नेफ्रॉन के अंदर क्या होता है यार अपने पास, देखो सबसे पहले अपने पास जो रीजन है that is glomerular region. उसके बाद क्या होगा, this is Bowman's capsule. Bowman's capsule के बाद पीसीटी, ये अपने पास Henle's loop, DCT and collecting tubule. One by one करके बात करते जाते हैं। सबसे पहले देखो अपने पास यहाँ पर क्या है। सबसे पहले हम लोगों के पास है ग्लोमेरुलस, ग्लोमेरुलस, ग्लोमेरुलस। तो ग्लोमेरुलस के अंदर अपने पास यहाँ पर क्या होता है, अब तुम सोचो क्या हुआ, काफी सारी कैपिलरीज अपने गोल ग्लोमेरुलस रूल करेगा। रूल तो अपना ब्लड ही करता है ना, रूल तो यही चीजें अपनी करती है ना। तो एक ग्लोब बन गया, एक पूरा घर बन गया उनका। तो काफी सारी टाइप की कैपिलरीज अपने पास यहाँ पर पड़ी हुई हैं। काफी सारी हम लोग के पास क्या पड़ी हुई हैं, काफी सारी कैपिलरीज अपने पास यहाँ पर पड़ी हुई हैं। एक होता है एफरेंट आर्ट्रियोल, एफरेंट आर्ट्रियोल अपने पास यहाँ पर है, एक है हम लोग के पास एफरेंट आर्ट्रियोल, वो क्या करेगी, ब्लड लेकर आएगी। दूसरी अपने पास होती है इफरेंट आर्ट्रियोल, और उसकी क्या क्या होंगे हम लोग के पास, peritubular capillaries around the renal tubule. अब मेरे को एक बात तुम लोग खुद बताओ, ए पहले आता है या बाद में? ए पहले आता है या बाद में? फटाफट बोलो। ए पहले आता है तो इसका मतलब ए आ रही होंगी, और ई बाद में आता है तो ई वाली जा रही होंगी। ए वाली आ रही होंगी, ई वाली जा रही होंगी। तो एफरेंट आ रही है, आकर क्या कर रही है, आके यहाँ पे काफी सारी कैपिलरीज का एक नेटवर्क बना रही है, ब्लड लेकर आ रही है। ये क्या बन गया, ये अपनी ए आई थी, यहाँ पे क्या कर दिया, काफी सारा अपने पास नेटवर्क बना दिया, और ई क्या करेगी, यहां से जाएगी, साथ में क्या करेगी, इधर जाते जाते साथ में ऐसे लपट जाएगी, सारी जगह, सारी जगह अपने पास क्या कर जाएगी, लपट जाएगी। अपना एक कैपिलरीज ट्यूब के अराउंड, जितनी भी ये ट्यूब हमारे पास थी उनके अराउंड क्या कर लिया, एक नेटवर्क बना लिया। तो रीनल ट्यूब्यूल के अराउंड, उनके अराउंड कैपिलरीज हैं, तो उसको क्या कहेंगे, पेरीट्यूबुलर। उसको क्या बोलेंगे, पेरीट्यूबुलर। क्या सभी लोगों को ग्लोमेरुलस वाला पोर्शन याद हो गया?
ग्लोमेरुलस वाला पोर्शन याद हो गया। तो अपने पास क्या है यहाँ पे, हम लोगों के पास सबसे पहले एफरेंट आई, एफरेंट आने के बाद यहाँ पर इसने क्या बनाया, काफ़ी सारा अपने पास एक नेटवर्क बना दिया। उसके बाद क्या किया, एफरेंट यहाँ से, एफरेंट आई थी, इफरेंट यहाँ से गई, और जाने के बाद जाती जाती इनके रीनल ट्यूब्यूल के अराउंड ऐसे घूम के चली गई, उनके अराउंड गई, तो अराउंड अपने पास गई पेरी ट्यूबुलर, पूरा एक नेटवर्क बनाते हुए गई। ये वाला अपना पोर्शन हो गया ग्लोमेरुलस, जो रूल करेगा, जो सच में ब्लड को लेकर आ रहा है, ये रूल कर रहा है, ठीक है। दूसरा अपने पास कौन सा पोर्शन है, ट्यूब वाला पोर्शन। ट्यूब वाला पोर्शन अगर हमारे पास है तो बाकी बचा हुआ देखो, यहां से शुरू हुआ अपने पास, ये ट्यूब वाला पोर्शन शुरू हुआ, ये सब ट्यूब है, ये सब की सब, ये येलो वाली सारी की सारी क्या है, ये येलो वाली सारी की सारी ट्यूब है। और जो अपने पास ये रेड रेड कलर की है, ये हम लोग के पास क्या है, ये नेटवर्क, टफ टफ कैपिलरीज अपने पास यहाँ पर है, ये नेटवर्क हम लोग के पास यहाँ पर है। क्या सभी लोगों को दो पोर्शन किडनी के यहाँ पे दो पोर्शन साफ साफ नजर आ रहे हैं? मुझे एक येलो पोर्शन नजर आ रहा है, मुझे एक रेड वाला पोर्शन नजर आ रहा है। जो येलो वाला पोर्शन अपने पास है वो क्या है, वो हम लोगों के पास है ट्यूब वाला पोर्शन, ट्यूबुलर पोर्शन। वो हम लोग के पास क्या है, ट्यूब वाला पोर्शन, ट्यूबुलर पोर्शन। और दूसरा अपने पास क्या है, ये जो ब्लड कैपिलरीज वाला पोर्शन है, ग्लोमेरुलस वाला पोर्शन अपने पास यहाँ पर है, ठीक है। तो ग्लोमेरुलस के अंदर क्या है, ए आ रही है, फिर ई जा रही है, और साथ में सारी की सारी जितनी भी थी अपने पास उनके अराउंड नेटवर्क बनाकर जा रही है पेरीट्यूबुलर। इन कंपैरिजन आप लोग इस पेज से याद करो, उसके कंपैरिजन में डायग्राम से याद किया करो, चीजों को ज्यादा विजुअलाइज कर पाओगे, चीजों को ज्यादा फील कर पाओगे, ठीक है। इसीलिए यहाँ पे तुम्हें साफ साफ दिख रहा है, सबसे पहले क्या हुआ, एफरेंट आई आकर क्या किया, एक टफ टफ कैपिलरीज बनाया, इफरेंट गई, जाते जाते क्या किया उसने, सारी की सारी ट्यूब्स के अराउंड पेरी ट्यूबुलर। इतना सभी को याद। अब अपने दूसरे पोर्शन पे आते हैं, किस पे आएंगे हम लोग, रीनल ट्यूब्यूल के ऊपर। अब रीनल ट्यूब्यूल हम लोगों के पास है, तो रीनल ट्यूब्यूल के अंदर अपने पास का क्या है, देखो रीनल ट्यूब्यूल हुई यहां से स्टार्ट, इसने इस कैपिलरी को संभाल कर, इन कैपिलरीज यहां पर ये कैपिलरीज पड़ी हुई है, इसको संभाल कर रखा, इसको संभाल कर रखा, बोमेन्स कैप्सूल, इसके अराउंड एक कैप्सूल बनाकर रखी, इसके अराउंड एक कैप्सूल बनाकर रखी, तो ये हम लोग के पास क्या कहेंगे, बोमेन्स कैप्सूल। बोमेन्स कैप्सूल के बाद अपना कौन सा पोर्शन शुरू होगा, बोमेन्स कैप्सूल के बाद अपने पास शुरू होगा पीसीटी, प्रॉक्सिमल। पी का मतलब प्रॉक्सिमल, प्रॉक्सिमल मतलब जो पहले आएगी, तो ये क्या हो गया, पीसीटी। फिर क्या है, ये एक लूप अपना बन गया, तो हेनलेज लूप, हेनलेज लूप, और ये फिर क्या हो गया, डिस्टल, डिस्टल मतलब बाद वाला, डीसीटी, और फाइनली कलेक्टिंग ट्यूब्यूल।
अब इस डायग्राम को मेरे साथ फटाफट से याद करो। किडनी को हमने दो पोर्शन में बांट दिया। कौन कौन से दो पोर्शन में? एक पोर्शन मैंने बांट दिया जिसके अंदर हम लोग सारा का सारा काम कर रहे थे, जिसके अंदर अपने पास जितनी भी नेटवर्क्स थे, हम लोग के पास कैपिलरीज वगैरह थी, उसके बारे में बात कर रहे थे, ठीक है। तो अपने पास क्या हुआ, इधर आई, आई मतलब ए आई, इधर टफ्ट ऑफ कैपिलरीज बनाया, ई मतलब गई, ई मतलब एग्जिट, एग्जिट मारा, एग्जिट मारते ही साथ साथ जितनी भी ट्यूब्स थी उनके अराउंड एक स्ट्रक्चर बना दिया, पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज अपने पास वहां पर बना दी। उसके बाद नेक्स्ट पोर्शन हम लोग के पास क्या है, वो है ट्यूबुलर पोर्शन। ट्यूबुलर पोर्शन कहां से स्टार्ट हुआ, वो यहां से स्टार्ट हुआ। एक कैप्सूल उसने बनाना स्टार्ट किया, कैप्सूल बनाने के बाद अपने पास क्या हुआ, पीसीटी, पीसीटी के बाद हैनलेज लूप, हैनलेज के लूप के बाद डीसीटी, पीसीटी हैनलेज लूप, सबसे पहले Bowman's capsule, PCT, Henle's loop, DCT, Bowman's capsule, PCT, Henle's loop, DCT, and this is connecting tubule. This is connecting tubule. ठीक है जी। तो अब देखो बॉमेंस कैप्सूल से अपना क्या होता है, रीनल ट्यूब्यूल शुरू होती है, रीनल ट्यूब्यूल शुरू होती है। अब तुमको साफ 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 दिख रही है बॉमेंस कैप्सूल क्या ऐसी है, क्या ये तुम्हें एक कप जैसा दिख रहा है, कप लाइक, और क्या आपको नहीं दिख रहा ये डबल वॉल्ड, दो वॉल इसकी नहीं दिख रही, एक वॉल देखो ये वाली और एक वॉल देखो ये वाली, तो डबल वॉल्ड। और क्या करता है, जो अपना ये ग्लोमेरुलस यहाँ पर था इसको एनक्लोज करता है। ये क्या है, ये है मेरा बॉमेंस कैप्सूल। बॉमेंस कैप्सूल जो हम लोग के पास यहाँ पे ग्लोमेरुलस था, एफरेंट आई थी, टफ्ट ऑफ कैपिलरीज थी, इफरेंट गई थी, इनको क्या कर रहा है, इनको ये double walled cup like structure जिसको हम कहते हैं बॉमेंस कैप्सूल, वो इनको पूरा का पूरा क्या कर रहा है, सराउंड करके रख रहा है, ठीक है। अब ये क्या है, क्या तुम लोग अगर इसको पूरे को देखो, दिख रहा है तुम्हें यहाँ पे कितनी सारी कैपिलरीज हैं, टफ्ट ऑफ कैपिलरीज अपने पास यहाँ पर है, माल ही माल। इसीलिए इस पूरी बॉडी को पता है क्या बोला जाता है, इस पूरी बॉडी को बोला जाता है मालफीजियन बॉडी। इस पूरी की पूरी को क्या बोला जाता है, मालफीजियन बॉडी। ये क्या है, ये हमारे पास है माली माल, माला माल हो गए हम यहाँ पे। तो बॉमेंस कैप्सूल को और ग्लोमेरुलस को दोनों को मिला के अपने पास यहाँ पर क्या होता है, दोनों को मिला के हम लोगों के पास यहाँ पर होता है मालफीजियन बॉडी, ठीक है, ठीक है, ओके जी। तो ये हमारे पास क्या हो गया, सबसे पहले afferent, tuft of capillaries, efferent and इसके अराउंड पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज। ये हमारे पास क्या था, इसको मैंने कहा था ग्लोमेरुलस। फिर अपना ट्यूब्यूल वाला पोर्शन स्टार्ट हुआ, वो कहाँ से हुआ, बॉमेंस कैप्सूल से शुरू हुआ, जो कि एक डबल लेयर्ड का स्ट्रक्चर है जो इन ग्लोमेरुलस को सराउंड कर रहा है। और उसके बाद PCT, Henle's loop, DCT, collecting tubule, ये माल ही माल अपने पास है। तो इस वाले पोर्शन को क्या बोला जाएगा, इस वाले पोर्शन को बोला जाएगा मालफीजन बॉडी। मालफीजन बॉडी हम लोग के पास हो गया। उसके बाद आगे क्या होगा, ट्यूब अपने पास होगी जिसके अंदर क्या होगा, सबसे पहले पीसीटी, प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। दूसरा अपने पास क्या है, हेनलेज, ये कॉइल्ड दिख रही है ना, देखो पीसीटी कॉइल्ड है, हाँ जी। फिर अपने पास क्या है, हेयर पिन जैसी, हेयर पिन जो पिन लगाते हैं हम लोग, उस जैसी अपने पास यहाँ पर क्या हो गई, हेयर पिन जैसी मेडुलरी रीजन के अंदर हेनलेज लूप। अब देखो कैसे ये मेडुलरी रीजन में होगी। तुम एक बात बताओ, मान लो मेरे पास यहाँ पे ऐसे था, ये अपने पास था, ये अपने पास था, ये हम लोग के पास ऐसा था, ये मेरा ग्लोमेरुलस, ग्लोमेरुलस के बाद इधर ये क्या है मेरी पीसीटी, पीसीटी के बाद हेनलेज लूप कुछ ऐसा है और यहाँ मेरा बन रहा है डीसीटी और ये मेरी बन रही है कलेक्टिंग ट्यूब्यूल। क्या तुम्हें नहीं लगता कि हम लोग का ये जो हेनलेज लूप है ये अंदर चला गया, कौन से रीजन के अंदर, ये अंदर जा रहा है मेडुला रीजन के अंदर, और अपना पीसीटी भी ऊपर ही है और डीसीटी भी अपना ऊपर ही है। तो इसीलिए जो हेनलेज लूप होता है वो अंदर मेडुला के अंदर जाता है। ये मेडुला हम लोग के पास है तो मेडुला के अंदर अपने पास जाता है, मेडुला के अंदर अपने पास यहाँ पर जाता है। ये क्या है हम लोग के पास ग्लोमी, ये अपने पास क्या है, बॉमेंस कैप्सूल, बॉमेंस कैप्सूल के बाद पीसीटी, पीसीटी के बाद this is Henle's loop, Henle's loop के बाद डीसीटी और ये कलेक्टिंग ट्यूब्यूल। तो ये पूरा का पूरा पोर्शन ऊपर है, लेकिन ये जो हम लोग के पास है ये अंदर जा रहा है, अंदर की तरफ अपने पास जा रहा है। कहाँ पर जा रहा है, मेडुला रीजन के अंदर हमारे पास ये एंटर कर रहा है। मेडुला रीजन के अंदर ये हम लोग के पास एंटर कर रहा है, हेयर पिन शेप का है, मेडुलरी रीजन के अंदर प्रेजेंट है। तो हेनलेज लूप में क्या क्या है दीदी, देखो देखो, एक नीचे आ रही है डिसेंडिंग, एक ऊपर चढ़ रही है असेंडिंग, नीचे आ रही है डिसेंडिंग, ऊपर चढ़ रही है असेंडिंग। दो चीजें हो गई अपने पास, एक क्या डिसेंडिंग लिम्ब, दूसरी क्या हो गई असेंडिंग लिम्ब। और फिर अपने पास क्या आएगा, फिर हम लोगों के पास यहां पर है ये DCT and collecting tubule, and collecting tubule. That's it. I guess तुम लोग को पूरा का पूरा कलेक्टिंग ट्यूब्यूल अपने पास होगा, जो कहां पर पहुंच जाएगा, मेडुलरी पिरामिड्स में, पिरामिड से रीनल पेल्विस, वहां से अपना बाहर निकल जाएगा, वहां से अपन बाहर निकाल देंगे। क्या इतना सभी लोगों को याद हो गया? मैं एक बार फिर से इस स्ट्रक्चर को आप लोगों को लास्ट टाइम एक्सप्लेन कर रही हूँ, बिल्कुल लास्ट टाइम एक्सप्लेन कर रही हूँ। I guess सभी लोगों को इसके बाद याद हो जाएगा बहुत ईजिली।
बहुत इजीली सभी लोगों को याद हो जाएगा, ठीक है। देखो अपने पास क्या है, किडनी के दो पोर्शंस हैं। कौन कौन से दो पोर्शंस? एक अपने पास है ब्लड वाला पोर्शन। ब्लड वाला पोर्शन जो कैरी करेगा अपने पास क्या हुआ, ए आया, ए आया मतलब एफरेंट। उसने क्या किया, टफ्ट ऑफ कैपिलरीज हम लोग के पास यहाँ पर बनाया, ये टफ्ट ऑफ कैपिलरीज बन गया। ई गया और ई जाने के बाद इन चारों के अराउंड अब इसने पूरा लपट गया, तो अपने पास इसको क्या कहा, पेरी ट्यूबुलर कैपिलरीज। डन। दूसरा अपने पास होता है ट्यूब वाला पोर्शन। ट्यूब वाला पोर्शन कहां से स्टार्ट हुआ था, बॉमेंस कैप्सूल से। एक कैप्सूल अपन ने बनाई थी बॉमेंस कैप्सूल से। फिर पीसीटी, पीसीटी क्या थी, हाईली कॉइल्ड। फिर हम लोग के पास मेडुला रीजन में एंट्री मारते हुए, ये हम कौन से रीजन में एंट्री मार गए, मेडुला रीजन में। इसको कहते हैं हेनलेज लूप। हेनलेज लूप के बाद ये क्या है हमारे पास, DCT, and this is our collecting tubule, this is our collecting tubule. अब इसने अंदर एंट्री अगर मारी तो इसमें दो पोर्शंस हैं, कौन कौन से, एक है डिसेंडिंग लिम्ब, एक है असेंडिंग लिम्ब। एक डिसेंडिंग लिम्ब, एक असेंडिंग लिम्ब। और तुम्हें नहीं लगता कि अपना ऊपर वाला पोर्शन कहां पर होगा, ऊपर वाला पोर्शन होगा कॉर्टेक्स रीजन में, और दूसरा पोर्शन हम लोग के पास कहां पर होगा, दूसरा पोर्शन हमारे मेडुला रीजन के अंदर घुस चुका होगा, मेडुलरी रीजन के अंदर। डन डन, सभी लोगों को याद, पूरा का पूरा स्ट्रक्चर मैंने आप लोगों को यहाँ पर बता दिया है। देखो यार, यहाँ पे 1000 लोग लाइव बैठे हुए हैं अभी इस टाइम पे, ठीक है। मैं एक चीज अभी चाहती हूँ, मैं आपसे पूछ रही हूँ, क्या आप सभी लोगों को समझ आया या नहीं आया? एंड I literally want कि जितने हजार लोग यहाँ पर बैठे हैं, हजार के हजार लोग यस लिखें और एक्टिवली पार्टिसिपेट करें। हजार के हजार लोग यस लिखो यार, एक्टिवली एक बार पार्टिसिपेट करो कि हाँ जी हम लोग को याद हो गया। एक्टिवली लिखोगे थोड़ा सा जोश बनेगा, हजार के हजार लोग लिखो, ठीक है, थोड़ा सा जोश बनेगा, थोड़ी सी एनर्जी तुम लोग के अंदर आएगी, फिर अपन नेक्स्ट पोर्शन स्टार्ट करते हैं, उससे तुम्हारे अंदर थोड़ी सी एनर्जी आ जाएगी ना, एनर्जी आने के बाद फिर दूसरा पोर्शन अपन स्टार्ट करते हैं, फिर और मजा आता है, ठीक है। हजार के हजार लोग लिखो फटाफट, चलो ओके ओके जी। बाकी तुम लोग नहीं लिखोगे तो यार तुम लोग को neet की कसम, ठीक है। लेकिन अगर तुम लोग को खुद का भला करवाना है, सिर्फ एक बार यस लिखो एक्टिवली पार्टिसिपेट करने के लिए, है ना। ओके नेक्स्ट देखो, एक्सक्रीशन एंड ऑस्मो रेगुलेशन। अब हमने सारे के सारे स्ट्रक्चर याद कर लिए, सारी की सारी चीजें हम लोगों ने यहाँ पर याद कर ली। अगर ये सारी की सारी चीजें अपन ने याद कर ली, अब हम लोग क्या करते हैं, देखो अब हम लोग करते हैं एक्सक्रीशन एंड ऑस्मो रेगुलेशन। जब अपने को स्ट्रक्चर पता हो गए तो उनका जो भी फंक्शन होगा वो फंक्शन करवाते हैं, एक्सक्रीशन अपन करवाते हैं। चलिए दीदी एक्सक्रीशन यहाँ मत करवाना, अच्छा यार कहाँ करवाऊँ फिर? कुछ लोग कह रहे हैं दीदी यहाँ एक्सक्रीशन मत करवाना, कहाँ करवाऊँ फिर? हैं चलो यार करते हैं। तो अपने पास क्या हुआ, सबसे पहले जितनी भी हम लोग के पास क्या थी, नेफ्रॉन, क्या इनके अंदर अपने पास कलेक्टिंग डक्ट में जो हम लोगों के पास यहाँ पे थी कलेक्टिंग डक्ट, अब जितना भी वेस्ट अपने पास यहाँ पे है नेफ्रॉन से कहाँ पहुंच गया हम लोगों की फाइनली कलेक्टिंग डक्ट के अंदर। चलो हमने पहुंचवा दिया कनेक्टिंग डक्ट में, कलेक्टिंग डक्ट में। अब वेस्ट प्रोडक्ट को किडनी को बड़ा प्यार आता है वेस्ट प्रोडक्ट के ऊपर, तो जैसे ही कलेक्टिंग डक्ट में सब हमने कलेक्ट करके रख दिया, सब अगर हमने वहां पर कलेक्ट करके देख दिया तो रीनल किडनी क्या करेगी, उसकी पैपिले, पैपिले मैंने तुम लोग को याद करवा रखा, पैपिले क्या होता है, पैपिले, तो उसको कहेगी अरे वाओ एक जगह पे कलेक्ट करके रख दिया, wow nephron you are so great, you are so great, कितने कमाल के हो तुम, सारे के सारे चीजों को एक जगह पे तुमने कलेक्ट करके रख दिया, कलेक्ट करके अपन ने रख दिया। तो रीनल ने उसका क्या लिया, पैपिला, पैपिला, पैपिले गलत बोल दिया, वो टंग के ऊपर होता है, papilla, sorry renal papilla, done, okay okay. उसके बाद अपने पास क्या होगा, उसके बाद अब अपने को बाहर निकालना है। बाहर निकालते टाइम क्या क्या चीजें आती हैं, renal calyx, renal pelvis, ureter, urinary bladder, out. यही अपन ने स्ट्रक्चर याद किया था, अभी अभी तुमने स्ट्रक्चर याद किया है, सिर्फ ये वाला स्ट्रक्चर अपने को याद नहीं होता, उसके अलावा बाकी सारी चीजें तो तुम्हें पता ही है, तुम्हें मैंने बताई ही थी। ये देखो यहाँ पे तुम्हें ही बताया था मैंने, ये कैलिसेस हैं, ये अपने पास पेल्विस रीजन है, ये यूरिटर है, यूरिटर के बाद ये यूरिनरी ब्लैडर है और बाहर यूरिथ्रा एंड आउट। हो गया तुम लोगों को बिल्कुल इजीली याद। अपने पास क्या था, नेफ्रॉन, नेफ्रॉन ने क्या करके रख दिया, सारे वेस्ट प्रोडक्ट को एक जगह पर कलेक्ट करके रख दिया कलेक्टिंग डक्ट में। कलेक्टिंग डक्ट कहते ही अपने पास यहाँ पर क्या हुआ, रीनल ने, किडनी ने पैपिला, पैपिला हम लोग के पास हो गया। पैपिला के बाद अपने पास next renal calyx, renal pelvis, ureter, urinary bladder, out. याद याद, ठीक है। ये अब पूरा का पूरा एक्सक्रीशन कैसे होता है, क्या पूरा का पूरा सीरीज फॉलो होता है, उसके बारे में भी हमने बात कर लिया। अब करवाते हैं एक्सक्रीशन। अब असल के एक्सक्रीशन करवाते हैं। अब सबसे पहले क्या होगा, देखो यार कैसे होता है, क्या होता है, ठीक है। देखो अपने पास क्या होगा, जितना भी ब्लड यहाँ पे हम लोगों के पास है वो क्या होता है, सबसे पहले ब्लड, सॉरी जितना भी वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो सबसे पहले क्या करके लेके आया, ब्लड उसको उठाकर लेकर आया, ब्लड उसको उठा के लेके आया। ये अपने पास ग्लोमेरुलस था। अब देखो यहाँ हम लोग देखते हैं, ये हम लोग के पास क्या था, ये एफरेंट था, ये हम लोग के यहाँ पे ग्लोमेरुलस था, ठीक है।
और ये अपना ईफरेंट, ये अपना ईफरेंट, ये है हमारी बॉमेंस कैप्सूल। इसके अंदर अब क्या हो रहा है, इसके अंदर ब्लड आ रहा है, और ब्लड ही तो अपने साथ सारा का सारा वेस्ट मटेरियल कैरी करवा के लाता है। याद है मैंने तुमको कहा था, याद है तुमको मैंने क्या बोला था, तुमको मैंने बोला था कि अपने पास अमोनिया लीवर के अंदर किस में कन्वर्ट हो जाएगा, यूरिया में कन्वर्ट हो जाएगा, और यूरिया को ब्लड उठाकर कहाँ पर लेकर आएगा, किडनी के पास लेकर आएगा। ठीक है, तो अब उसी चीज को हम करवाते हैं। अपने यूरिया को ये उठाकर ले आया, सारे के सारे वेस्ट मटेरियल को ले आया, ब्लड को ले आया, चलो ठीक है ले आया। अब यहाँ पर क्या होगा, अब यहाँ पे हम लोग के पास क्या होगा, अब इन ट्यूब्स के अंदर भेजना है ताकि मैं अंदर फिर उसको सब काम करवा पाऊँ उसके ऊपर, तो इसका इधर क्रॉस करवाना पड़ेगा मुझे, इधर क्रॉस करवाना पड़ेगा। इसका मतलब यहाँ पर क्या होती है, यहाँ पर होती है ग्लोमेरुलस के अंदर अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। ये कौन सा पोर्शन है मेरा, ये मेरा ग्लोमेरुलस वाला पोर्शन है। तो इसके अंदर क्या होती है, इसके अंदर क्या होगी, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, बहुत खतरनाक लेवल पे फिल्ट्रेशन। अब तुम्हें पता ही है जहां पे भी फिल्ट्रेशन होती है, जहां पे भी मेम्ब्रेन्स होती हैं, तीन अपने पास यहाँ पर होती हैं। एक क्या होगा, वन, एक इन दोनों के बीच में भरा हुआ बेसमेंट मेम्ब्रेन, और एक अपने पास होगा थ्री। ये हमारे पास क्या है, ये है मेरा ग्लोमेरुलस, इन दोनों के बीच में जो सब्सटेंस भरा हुआ है बेसमेंट, और एक अपने पास ये वाली लेयर। क्या हमेशा तीन लेयर होती है? यहाँ पे बहुत खतरनाक लेवल पे फिल्ट्रेशन होती है, इसको बोला जाता है अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। ठीक है, तो ये बॉमेंस कैप्सूल का एपिथेलियम, क्या ये हम लोग के पास बॉमेंस कैप्सूल का एपिथेलियम है? हाँ जी, हाँ जी, ये हम लोग के पास बॉमेंस कैप्सूल का एपिथेलियम है। क्या इन दोनों के बीच में जो सब्सटेंस भरा हुआ है वो हम लोगों के पास बेसमेंट मेम्ब्रेन है? क्या वो बेसमेंट मेम्ब्रेन हम लोग के पास है? और अपने जो बॉमेंस कैप्सूल हम लोग के पास है उसके उल्टा बोल दिया ना मैंने, उल्टा बोल दिया, यहाँ पे उल्टा मैंने मार्क कर ही रखा है। हाँ ठीक है, ठीक ठीक है, ठीक है, ठीक बोला, ठीक बोला। बेसमेंट मेम्ब्रेन अपने पास यहाँ पर हो गया, ठीक है। और अपने पास क्या होगा, एंडोथीलियम, उसकी एंडोथीलियम फिल्ट्रेशन अपने को यहाँ पर करवानी है। और ये मार्क गलत कर रखा है, पोडोसाइट्स इन सेल्स को बोला जाता है। तो सेल्स जो कि कैपिलरीज के present on the capillaries, Bowman's capsule के अंदर जो प्रेजेंट होते हैं, जो स्लिट पोर्स बनवाने में हेल्प करते हैं, उन सेल्स को बोला जाता है पोडोसाइट्स। उन सेल्स को क्या बोला जाता है, पोडोसाइट्स। ठीक है, कहां पर प्रेजेंट होते हैं, on the capillaries, Bowman's capsule के अंदर। किसके अंदर, बॉमेंस कैप्सूल के अंदर।
Inside Bowman's capsule which help in the formation of slit pores. Slit pores अपने बनवाने में हेल्प करते हैं। अपने पास क्या क्या हो गया यार, एक बार फटाफट से दोबारा करते हैं। 3 लेयर अपने पास होती हैं, हर जगह पर अपने पास क्या होती हैं, 3 लेयर। कौन कौन सी 3 लेयर होगी? एक तो अपने पास इस ग्लोमेरुलस वाली होगी, एक कौन सी होगी अपने पास इस बॉमेंस कैप्सूल वाली होगी, एक लेयर कौन सी होगी जो इन दोनों के बीच में भरी हुई होगी। 3 लेयर्स अपने पास यहाँ पर होंगी, 3 लेयर्स अपने पास यहाँ पर होंगी, ठीक है। तो अपने पास क्या क्या हो गया यार यहाँ पे, एक हो गया अपनी layer number 1, layer number 2, layer number 3। इनके अंदर से क्या होती है, बहुत खतरनाक लेवल पे filtration, ultra filtration, ultra filtration. तो बॉमेंस कैप्सूल मेरे पास यहाँ पर है, ठीक है। ये क्या थी, ये अपने पास, ये हम लोग के पास क्या है, एफरेंट, ये हमारे पास कैपिलरीज, ये इफरेंट। तो यहाँ से क्या होगा, यहाँ से अपने पास इसके अंदर जाएगा। तो इसको आप लोग कैसे याद रख सकते हो, GHP, glomerular hydrostatic pressure. वो क्या होता है, वो एक पॉजिटिव प्रेशर होता है। GHP, glomerular hydrostatic pressure, वो एक पॉजिटिव प्रेशर होता है। पॉजिटिव प्रेशर का मतलब, एक बात बताओ, किस किसने प्लांट फिजियोलॉजी मुझसे पढ़ा हुआ है? प्लांट फिजियोलॉजी के अंदर रूट प्रेशर को मैंने पॉजिटिव प्रेशर कहा था या नेगेटिव प्रेशर कहा था? एक बार मुझे फटाफट से बता दो, क्या मैंने उसको पॉजिटिव कहा था या नेगेटिव कहा था? क्या मैंने उसको पॉजिटिव कहा था रूट प्रेशर को? रूट प्रेशर को मैंने पॉजिटिव कहा था। जिसमें भी हम खुद से धक्का मारते हैं, जिसको खुद से धक्का मारते हैं, धक्का मारते टाइम अपने पास उस प्रेशर को क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है पॉजिटिव प्रेशर। तो अपने पास ये ग्लोमेरुलस है, ग्लोमेरुलस के अंदर हम लोगों के पास यहाँ हम धक्का मार रहे हैं, ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर, जो कि क्या होगा, एक पॉजिटिव प्रेशर होगा। यहां से धक्का मार के हम किसके अंदर भेज रहे हैं, बॉमेंस कैप्सूल के अंदर भेज रहे हैं। फिल्ट्रेट के अंदर वेस्ट होता है, काफी सारे आयंस हम लोगों के पास यहाँ पर होते हैं। एक बार मैं आपको इस स्ट्रक्चर की हेल्प से बताती हूँ। अब देखो अपने पास क्या हुआ था यार, हम लोगों के पास ये थी अपनी एफरेंट, ये क्या थी, ये थी हम लोगों के पास एफरेंट। एफरेंट क्या करके लेके आई थी, एफरेंट ने यहाँ आके काफी सारा टफ्ट बना दिया था, ये वेस्ट मटेरियल को लेकर आई थी, और इधर क्या कर गई थी, ये चली गई थी हमारी इफरेंट। मैंने इसको सीधा करके बता दिया, ये अपने पास क्या है, ये है एफरेंट, ये अपनी टफ्ट ऑफ कैपिलरीज, और ये हमारी है इफरेंट। मैंने इसको सीधा करके बना दिया। ये हम लोग के पास क्या है, ये है हमारी बाहर बॉमेंस कैप्सूल। तो अब सारा का सारा वेस्ट मटेरियल किसके अंदर आया है? क्या इन एफरेंट के अंदर ही आया है? क्या यही ब्लड को उठाकर लेके आई है? क्या यही अपना इधर ट्यूब्यूल्स के अंदर ग्लोमेरुलर अपने पास सॉरी बॉमेंस कैप्सूल के अंदर ये पूरा धक्का रही होगी? इसीलिए इसको अगर हम धक्का दे रहे हैं तो इसीलिए इसको क्या बोला जाता है? इसको अपन बोलते हैं positive hydrostatic pressure, glomerular hydrostatic pressure. Glomerular hydrostatic pressure इसको हम लोग बोलेंगे, जो कि एक पॉजिटिव प्रेशर होता है। आप लोगों को बिल्कुल वहां पर डायग्राम के अंदर एक एक चीज नजर आ रही है या नहीं नजर आ रही है, फटाफट से मुझे एक बार बता दो कैसे ये एक्सचेंज हो रहा है, कैसे नहीं हो रहा है। इतना याद हो गया तो अपने पास यहाँ पे क्या हो गया यार, this is glomerular hydrostatic pressure, okay. तो जो ग्लोमेरुलर के अंदर प्रेजेंट है उसको कहेंगे ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर। जो कैप्सूल के अंदर, अब कैप्सूल के अंदर भी कुछ ना कुछ तो पड़ा हुआ है, वो भी कहीं ना कहीं तो रेजिस्ट करेगा, कहीं ना कहीं तो धक्का देगा, उसको कहेंगे capsular hydrostatic pressure. Glomerular hydrostatic pressure, capsular hydrostatic pressure. तो पार्टिकल्स अपने पास यहाँ पे प्रोटीन्स जो हैं हम लोगों के पास वो ब्लॉकेज क्रिएट कर देते हैं। कोलॉइडल ऑस्मोटिक प्रेशर अपन के पास एक होता है। तीन प्रेशर्स अपने पास यहाँ पर हो गए। क्या क्या हो गए यार, देखो देखो, ये तो क्या है, ये तो मेरा ब्लड लेकर आया, ये क्या है, ये ब्लड लेकर आया, इसके बाहर कवरिंग बना रखी है इसने, इसने क्या कर रखी है, इसके बाहर कवरिंग बना रखी है। अब ये अगर ब्लड लेकर आया, ये ब्लड लेके आया, इसके अंदर भिजवाना है, ये क्या करेगा, इधर धक्का लगाएगा, धक्का लगाएगा इसके अंदर भिजवाने के लिए। तो ये क्या कर रहा है, पॉजिटिव हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर और ग्लोमेरुलर लगा रहा है, इसीलिए इसको बोला जाएगा ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर। इधर से अपने पास ये क्या कर रहा है, ये उसको अपने अंदर एंटर नहीं करने दे रहा, क्योंकि इसके अंदर भी कोई ना कोई चीज तो प्रेजेंट है, कोई ना कोई चीज इसमें प्रेजेंट है। वो क्या करेगी, वो इधर इस पे धक्का लगाएगी। ये क्या है हम लोग के पास, ये हमारे पास बॉमेंस कैप्सूल है, कैप्सूलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर। और कुछ ना कुछ चीजें इसके अंदर भी प्रेजेंट होंगी जो इसको उधर नहीं जाने देंगी, उसको हम क्या कहते हैं, colloidal osmotic pressure. Colloidal osmotic pressure. तो एक सीधी सी बात बताओ, ये हम लोग के पास क्या कर रहा है, ये जो ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर है, क्या वो धकाने की कोशिश कर रहा है, क्या वो अंदर भेजने की कोशिश कर रहा है? हाँ जी कर रहा है, ग्रेट। ये क्या कर रहा है, जो इसके अंदर प्रेशर है वो इसको आने नहीं देना चाहता, वो धक्का वापस लगा रहा है, वो नहीं आने देना चाहता, तो उसको क्या कहते हैं, कैप्सुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर। और जो यहाँ पे कुछ कोलॉइडल पार्टिकल्स हैं वो भी इसको जाने नहीं देना चाहते, उनको क्या कहते हैं, कोलॉइडल ऑस्मोटिक प्रेशर। तो अपने पास तीन चीजें हो गई, एक हो गया हमारे पास ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर जो ग्लोमेरुलस के अंदर है, एक हो गया हमारे पास क्या, एक हो गया हम लोग के पास क्या, जो इसमें कैप्सूल में है कैप्सुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर, और एक अपने पास कहां पर प्रेजेंट होगा जो ये पार्टिकल्स नहीं आने देना चाहते, कोलॉइडल ऑस्मोटिक प्रेशर। तो अब तुमको साफ साफ पता है ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर धकाने की कोशिश करेगा, ये कैसा होगा, पॉजिटिव। जो इधर हम लोगों के पास कैप्सूल में ऑलरेडी प्रेजेंट है वो क्या इसको वापस, इसको नहीं आने देना चाहता, वो कहेगा मत आओ मत आओ, वो रोकने की कोशिश करेगा, नेगेटिव। जो यहाँ पे कुछ कोलॉइडल ऑस्मोटिक प्रेशर है वो भी जाने नहीं देना चाहता, वो भी कैसा है, वो भी है नेगेटिव, वो भी क्या है, नेगेटिव है। तो धक्का कौन रहा है, धक्का रहा है ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर। रोक कौन कौन रहा है, एक तो उसके अंदर जो कोलॉइडल ऑस्मोटिक प्रेशर है और दूसरा जो अपने पास कैप्सुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर है। ठीक है, इनकी वैल्यूज 60 to 65, COP की 30 to 32 और CHP की 10 से 18। तो अपने पास यहाँ पे नेट जो है वो कितना आ गया, 10 से 25। ठीक है, देखो तो अपने पास यहाँ पर क्या हो गया, हम लोगों के पास यहाँ पे बहुत इजीली तुम लोगों को याद हो गया। क्या क्या याद हो गया, एक तो इस ग्लोमेरुलर, ये ग्लोमेरुलर क्या कर रही है, ये धका रही है, इसको कहते हैं ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर। इसके अंदर ऑलरेडी थोड़ा बहुत सामान प्रेजेंट है, ये आने नहीं देना चाहता ग्लोमेरुलर से सामान को, तो ये क्या हो गया, कैप्सुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर। और ये आने नहीं देना चाहता मतलब ये नेगेटिव, ये भेजना चाहता है मतलब ये पॉजिटिव, और साथ में इसके अंदर कुछ colloidal particles, colloidal osmotic pressure, वो भी जाने नहीं देना चाहता, वो भी क्या करेगा, नेगेटिव, वो भी क्या करेगा, नेगेटिव। क्या सभी लोगों को सारा का सारा प्रेशर वाला कॉन्सेप्ट समझ में आ गया? सभी लोगों को प्रेशर वाला कॉन्सेप्ट समझ में आ गया? तो जितनी भी चीज अपने पास जाएंगी, जितना भी ब्लड का प्रेशर होगा, वो धकाने पे कितना हम लोग का यहाँ पे जाने की कोशिश करेगा, तो वो किसके ऊपर डिपेंड करेगा, वो डिपेंड करेगा ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर के ऊपर, ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर के ऊपर। ठीक है, उस पर डिपेंड करेगा। तो रीनल प्लाज्मा फ्लो जो होता है हम लोग के पास यहाँ पे ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट इसको कहा जाएगा। जितना भी आउटपुट जो हमने यहाँ पर इनपुट दिया, रीनल प्लाज्मा फ्लो, कितना प्लाज्मा की किडनी में से फ्लो कर रहा था, किडनी में कितना प्लाज्मा फ्लो कर रहा था, उसको कहेंगे इनपुट। जितना हमें फिल्टर होके सब्सटेंस मिला वो है आउटपुट, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट जो हमें आउटपुट मिला। फ्लो तो ज्यादा कर रहा था लेकिन सारा का सारा आ तो नहीं पाया ना, तो वो क्या हो गया, वो हम लोग के पास हो गया आउटपुट। ठीक है, तो अपने पास यहाँ पर क्या होता है यार, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन। ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन अपने पास क्या होता है, filtration of blood by glomerulus. Glomerulus से ब्लड का फिल्ट्रेशन होगा, उसको बोला जाएगा ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, जो कि कितना होता है, 1100 से लेके 1200 ब्लड पर मिनट, हर मिनट में 1100 से 1200।
1100 से 1200 ml, ठीक है। ये डाटा तुम लोग को याद करने की जरूरत नहीं है, ये एनसीईआरटी में है क्या? ये वाला डाटा एनसीईआरटी में है? मतलब एमबीबीएस पढ़ने के बाद यार याद ही नहीं रहता एनसीईआरटी में कौन सा, एनसीईआरटी में कौन सा डाटा है, कौन सा डाटा नहीं है। है? अगर नहीं है तो याद मत करना। डाटा कभी भी, डाटा एंड साइंटिस्ट के नाम कभी भी एनसीईआरटी से बाहर के याद करने की जरूरत नहीं होती, ठीक है। चलो ओके, तो देखो अपने पास यहाँ पे क्या हो गया यार, हम लोग के पास जो रेट होता है वो कितना होता है, 1100 से 1200 ml हर मिनट के अंदर अपने पास यहाँ पर फिल्ट्रेट करता है, फिल्टर होता है। तो ग्लोमेरुलर कैपिलरी का प्रेशर जो है वो बढ़ेगा अपने पास यहाँ पे। फिल्ट्रेशन किससे होती है? 3 लेयर से। कौन कौन सी 3 लेयर थी? एक तो थी ब्लड वेसल्स की एंडोथीलियम, ग्लोमेरुलर ब्लड वेसल्स की, ये अपने पास ग्लोमेरुलर ब्लड वेसल्स थी। दूसरा अपने पास ये बॉमेंस कैप्सूल के पॉडोसाइट्स, बॉमेंस कैप्सूल के पॉडोसाइट्स, और एक दोनों के बीच में बेसमेंट मेम्ब्रेन। ये सब चीज़ें मैं आप लोगों को ऑलरेडी अब करा चुकी हूँ, 3 लेयर्स आपको बता चुकी हूँ। तो जितने भी कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं प्लाज्मा के, प्रोटीन्स को छोड़कर, वो अपने पास क्या हो जाते हैं, पास करते हैं, फिल्टर आउट हो जाते हैं, उसको बोला जाता है अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, ठीक है। इसीलिए तुम लोगों के पास एक क्वेश्चन आएगा, एक क्वेश्चन जरूर से जरूर तुम लोगों के पास आता है, वो क्या आता है, which of the following will filter out. वहां पे एल्ब्यूमिन जरूर तुम लोगों को मिलेगा। एल्ब्यूमिन होता है प्रोटीन, इसीलिए प्रोटीन एल्ब्यूमिन कभी भी अल्ट्रा फिल्ट्रेशन के अंदर फिल्टर नहीं होगा, वो फिल्टर आउट नहीं होगा। तो प्लीज इस चीज का सभी लोग अच्छे से ध्यान रखें, अच्छे से इस चीज़ का ध्यान रखें। एल्ब्यूमिन अगर आपके पास कभी भी आ जाए तो जो ये अल्ट्रा फिल्ट्रेशन हो रही थी, यहाँ पे जो भी चीज़ें फिल्टर आउट हो रही थी उसके अंदर प्रोटीन्स अपने पास फिल्टर आउट नहीं होते, ठीक है। तो कितना फिल्ट्रेट बनता है अपने पास, 125 ml, मतलब एक दिन के अंदर 180 लीटर फिल्टर आउट हो जाता है। आया कितना था? आया था 1100 से 1200, 1100 से 1200 खून वहां पर आया। ये अपने पास क्या था? ये हम लोग के पास था एफ्रंट, ये हमारे पास क्या था? ये था हमारे पास इफ्रंट। इसमें कितना आया? 1100 से 1200। और इधर ये जो अपने पास फिल्टर आउट हुआ बॉमेंस कैप्सूल के अंदर, कितना फिल्टर आउट हुआ अपने पास यहाँ पे? 125, 125। डन। इतना याद हो गया सभी लोगों को? क्या सभी लोगों को ये चीज याद हो गई कि नहीं हो गई? क्या अब मैं आगे बढ़ सकती हूँ? अगर आप लोग मुझे इजाजत दे तो मैं आगे बढ़ जाऊं यार, आप लोग लेकिन इजाजत देते ही नहीं हो मुझे।
चलो फटाफट से करते हैं, काफी सारा पोर्शन अपने पास बचा हुआ है। ओके, तो हम लोग के पास क्या है अब, है juxta glomerular apparatus. Juxta glomerular apparatus हम लोग के पास क्या होता है यार, हम लोग के पास ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट जो अपने पास यहाँ पे जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन हो रहा है उसको कौन कंट्रोल करता है, उसको कंट्रोल करवाने में हेल्प करता है अपना जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस। मतलब डीसीटी के अंदर कुछ मॉडिफिकेशंस हो जाती हैं। एफरेंट जो आर्टेरियल अपने पास यहाँ पर थी at the location of their contact, उनमें क्या हो गई, कुछ मॉडिफिकेशन हो गई, वहां पर कुछ सेल्स प्रेजेंट होते हैं, जेजी सेल्स, जेजी सेल्स। अब देखो क्या होगा, किडनी का स्ट्रक्चर दिखाती हूँ, कहाँ गया, ये है हम लोग के पास, ठीक है। ये अपने पास क्या था, ये एफरेंट आर्ट्रियोल पीछे से कहीं से कुछ ऐसे आती है, ये पीछे कुछ होगा ऐसा कोई स्ट्रक्चर जहां पे ये एफरेंट डीसीटी से मिली हुई होगी। क्या कोई एक पोर्शन वहां पर ऐसा होगा जहां पे ये एफरेंट और ये डीसीटी हम लोगों के पास मिली हुई होती हैं, उस मिली हुई पोर्शन के ऊपर कुछ मॉडिफिकेशंस हो जाती हैं और वहां पे हम लोगों के पास बन जाते हैं JG cells, juxta glomerular cells, juxta glomerular apparatus अपने पास हो जाता है। वो क्या करता है हम लोगों के पास, वो देखो क्या करेगा, जब भी अपना ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन कर रहा था, वो जैसे ही ग्लोमेरुलर का फिल्ट्रेशन घटेगा, घटते ही वो क्या करेगा, अरे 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 come on come on, you can do it, you can do it, वो क्या हो जाएगा, एक्टिवेट हो जाएगा, ब्लड के फ्लो को क्या करवा देगा, बढ़वा देगा, जिसकी वजह से हमारा फिल्ट्रेशन वापस नॉर्मल हो जाएगा। वापस क्या हो जाएगा, नॉर्मल हो जाएगा। देखो देखो हम लोग के पास क्या है, देखो तुम लोगों को दिखाती हूँ अपने पास क्या हो गया, मतलब ऐसा कुछ है, ये हमारा बॉमेंस कैप्सूल है, ये क्या है, ये हमारा ग्लोमेरुलस है, ये अपना एफरेंट है, ये अपनी मान लो डीसीटी है, ये अपनी मान लो डीसीटी है। कुछ ऐसी डीसीटी अपनी, कुछ ऐसी अरेंजमेंट अपनी बॉडी में होती है जिसको हम डायग्राम में इंडीड नहीं दिखा पा रहे हैं। वहां पर क्या होता है यार अपने पास, वहां पे हम लोगों के पास एक जगह पर ये आपस में मिले होते हैं और मिलकर कौन कौन, एफरेंट और डीसीटी। देखो पीसीटी तो नीचे होती है, पीसीटी तो यहाँ नीचे होती है, पीसीटी कभी नहीं मिल सकती इससे, तुम खुद सोच के देखो, पीसीटी तो अपनी नीचे होती है और हैनलेज लूप भी अपना नीचे, पीसीटी भी नीचे, हैनलेज लूप भी नीचे, डीसीटी ही आता है ऊपर, तो डीसीटी ही शायद कहीं ना कहीं मिलता होगा, वहां पर मॉडिफाई होकर क्या बना देते हैं, जेजी सेल्स बना देते हैं, जक्स्ट्रा ग्लोमेरुलर सेल्स बना देते हैं। ये क्या करते हैं, जैसे ही ये देखते हैं कि फिल्ट्रेशन जो है वो कम हो रहा है, अब अगर यहाँ पर ब्लड जो है वो ज्यादा ज्यादा फ्लो के साथ भागना स्टार्ट कर देगा तो ज्यादा चीजें फिल्टर होनी स्टार्ट हो जाएंगी। इसका मतलब वापस से मेरा जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन था वो वापस से नॉर्मल हो जाएगा, वो वापस से क्या हो जाएगा, वो वापस से नॉर्मल हो जाएगा। तो देखो, तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट जैसे ही मेरे पास घटा, घटते ही जेजी सेल्स क्या हो जाएंगे, घटते ही जेजी सेल्स क्या कहेंगे, कमान उठो, कम ऑन उठो, तो जेजी सेल्स एक्टिवेट हो जाएंगे। एक्टिवेट होते ही अपने पास क्या करेंगे, ग्लोमेरुलर ब्लड फ्लो वहां पर बढ़ जाएगा और बढ़ते ही अपना ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन नॉर्मल हो जाएगा। क्या हो जाएगा हम लोग का ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन नॉर्मल हो जाएगा। डन, याद हो गया, ये चीज याद हो गई कि कैसे अपने पास जक्स्टा ग्लोमेरुलर एपरेटस ने चीजों को कंट्रोल किया, कैसे उसने संभाला चीजों को, ये याद हो गया तुम लोगों को। चलो नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट अपने पास होता है रीएब्जॉर्प्शन। रीएब्जॉर्प्शन का मतलब क्या हो रहा है, अब मान लो हमने यहाँ पे क्या किया, हम लोगों ने 1100 से 1200 ml अपने पास ब्लड गुजरा था, यहाँ से 1100 से 1200 ml blood गुजरा था, उसके बावजूद कितना फिल्टर हो गया था, फिल्टर हो गया था 125 ml। कितना, 125 ml, मतलब एक दिन के अंदर 180 लीटर। जबकि जो यूरिन बनता है वो तो सिर्फ और सिर्फ 1.5 लीटर बनता है, सिर्फ और सिर्फ कितना बनता है, 1.5 लीटर बनता है। देखो देखो अपने पास क्या हुआ, 1100 से 1200 ml क्या है हम लोग के पास, 1100 से 1200 ml। ये क्या था, इतना ब्लड यहाँ से आया था, इतना ब्लड अपने पास यहाँ पे आया था। आने के बाद हम लोग के पास क्या होगा, कितना फिल्टर आउट हो गया था, 125 ml filter out हो गया था, जिस मतलब 125 ml हर मिनट में, तो एक दिन के अंदर कितना बन रहा है, एक दिन में बन रहा है 180 लीटर। जबकि जो यूरिन का फॉर्मेशन हो रहा है वो कितना हो रहा है, वो हो रहा है सिर्फ और सिर्फ 1.5 लीटर, सिर्फ 1.5 लीटर। तो अगर सिर्फ 1.5 लीटर हो रहा है, बाकी गया कहाँ? इसका मतलब बेशक बाकी ट्यूब्यूल के अंदर आ गया था, लेकिन उसके बावजूद वापस से उसको रीएब्जॉर्ब कर लिया जाता है। अब तुम लोगों को समझ में आया कि इसके चारों ओर ये क्यों घूम रही थी। एक नंबर की भूखी है ये कैपिलरीज, एक नंबर की मंगती है ये कैपिलरीज, इसके चारों ओर घूम रही हैं, कह रही हैं अल्लाह के नाम पे डीसीटी दे दे प्लीज, डीसीटी प्लीज थोड़ा सा दे दे, पीसीटी प्लीज थोड़ा सा दे दे, हैनलेज लूप प्लीज थोड़ा सा देते। मतलब यहाँ पे तो दिखावा कर रही है कि 1100 से 1200 मेरे पास माल आया था, जिसमें से 125 माल मैंने तुम्हें दे दिया, ठीक है। यहाँ पे क्या कर दिया हम लोगों ने, थोड़ा सा माल यहाँ पे दे भी दिया, तो उसके बाद अपने पास क्या होगा, उसके बाद हम लोगों के पास इतना निकलना भी चाहिए था, लेकिन निकलता कितना है, सिर्फ और सिर्फ 1.5 लीटर, सिर्फ और सिर्फ कितना, 1.5 लीटर देख अपनों के पास होता है, है ना। तो इसका मतलब यहां पर क्या हो जाता है, हम लोग के पास यहाँ पे चीजें वापस से रीएब्जॉर्ब हो जाती हैं, चीजें वापस से रीएब्जॉर्ब अपने पास हो रही हैं। ये जितनी भी कैपिलरीज हैं ये बहुत ही ज्यादा भूखी हैं, वापस से क्या कर रही हैं, वापस से चीजों को रीएब्जॉर्ब अपने पास कर रही हैं, वापस से वो रीएब्जॉर्ब कर रही हैं, ठीक है।
डन डन, समझ आ गया ये क्यों घूम रही थी इसके आसपास? तुम्हारा भाई क्यों घूमता है तुम्हारे आसपास? मम्मी के सामने तो क्या दिखावा करेगा, वही वाली बात है। मम्मी के सामने तो ग्लोमेरुलस क्या दिखावा कर रही थी कि मैंने तो 1100 लेके आई थी जिसमें से 125 ml दे दिया, ठीक है। और बाद में क्या कर रही है, बाद में पीछे से आ रहा है और आके कह रहा है थोड़ा सा दे दे, थोड़ा सा दे दे खाने के लिए, प्लीज़ थोड़ा सा खाने दे बस। और मम्मी को क्या दिखावा करके आया, मम्मी को कुछ और दिखावा करके आया, और मुझे क्या कह रहा है, थोड़ा सा दे दे। मेरा भाई करता है ऐसे, थोड़ा सा दे दे, आके बैठ जाएगा अपना खा के और मेरे साइड में आके बैठ जाएगा। और मेरे साथ प्रॉब्लम ये है कि मेरे साइड में आके ऐसे बैठ जाएगा, मांगेगा नहीं, मांगता नहीं है, अपना खा के। और मैं आराम आराम से खाती हूँ, मेरे को घंटे लगते हैं खाने में, मैं बैठ जाती हूँ, मेरा भाई साइड में आके बैठ जाएगा, चुपचाप बैठ जाएगा, कुछ नहीं बोलता, चुपचाप बैठ जाता है। उसके बाद मेरे से कंट्रोल नहीं होता, मुझे ऐसे लगता है कि बेचारा खाली बैठा है, फिर मैं कहती हूँ ले खा ले, मुझे पता है क्यों बैठा है तू यहाँ पे। तो इसका मतलब दिया दिखावा क्या कर रहा था, दिखावा इतना ज़्यादा कर रहा था, दिखावा इतना ज़्यादा अपने पास कर रहा था, और जबकि 99% क्या कर लिया, 99% तो उसने रीएब्जॉर्ब कर लिया। उसने क्या कर लिया, रीएब्जॉर्ब कर लिया। तो 99% filtrate reabsorbed by the renal tubules, renal tubules ने वापस से रीएब्जॉर्ब कर लिया, ठीक है। देखा, तो glucose, amino acids, Na+ etcetera, ये सब चीज़ें एक्टिवली रीएब्जॉर्ब होती हैं। ये तो तुम लोगों को वैसे भी पता है कि एक्टिवली रीएब्जॉर्ब अपने पास यहाँ पर होंगी, ठीक है जी। नाइट्रोजनस वेस्ट जो होते हैं, नाइट्रोजनस वेस्ट किडनी का तो काम ही होता है नाइट्रोजनस वेस्ट के साथ डील करना, इसीलिए उसको किडनी को कुछ ज़्यादा एफर्ट्स, ठीक है, कुछ ज़्यादा एफर्ट्स किडनी को लगाने नहीं पड़ते, किडनी को ज़्यादा एफर्ट्स लगाने नहीं पड़ते, तो नाइट्रोजनस वेस्ट कैसे एब्जॉर्ब होता है, नाइट्रोजनस वेस्ट रीएब्जॉर्ब पैसिवली होता है, है ना। और अपने पास water reabsorb passively in the initial segments, शुरू शुरू में तो वाटर पैसिवली हो जाता है, ठीक है। तो अपने पास क्या क्या हो गया यार, जितने भी अमाइनो एसिड्स हैं, ग्लूकोज हैं, वो कैसे रीएब्जॉर्ब होंगे, वो एक्टिवली रीएब्जॉर्ब होंगे। नाइट्रोजनस वेस्ट कैसे रीएब्जॉर्ब होगा, वो पैसिवली रीएब्जॉर्ब होगा। और वाटर इनिशियल सेगमेंट्स में वाटर भी पैसिवली एब्जॉर्ब होता है। समझ आया? तुम लोग खुद सोच के देखो, मतलब इसको तुम खुद ही याद कर सकते हो कि किडनी का काम ही है नाइट्रोजनस वेस्ट के साथ डील करना, इसका मतलब ये उसको कैसे एब्जॉर्ब करती होगी, पैसिवली एब्जॉर्ब करती होगी, ठीक है। बाकी चीजों को एक्टिवली करती होगी। वाटर को भी शुरू शुरू में तो थोड़ा बहुत वाटर चाहिए नाइट्रोजनस वेस्ट के साथ डील करने के लिए, तो अपने पास क्या होता है, इनिशियल सेगमेंट में वाटर भी पैसिवली होता है। कुछ सेक्रीशंस भी करवाती है। अब तुम्हारा भाई ऐसे ही थोड़ी ना है, ऐसे ही थोड़ी है। अब अगर तुम अपने भाई को अपना खाने का दोगे, साथ में तुम्हारा लैपटॉप का कुछ ना कुछ फिक्स करके चला जाएगा। जैसे मेरा भाई है, पक्के इंजीनियर होते हैं ये लोग, है ना, जो मतलब इनके खून में होता है, जो लोग भी इंजीनियरिंग ले लेते हैं वो उनके खून में होते हैं इंजीनियरिंग, तो मतलब उनको एक बार लैपटॉप में कुछ भी गड़बड़ी हो जाए वो समझा दो। और हमारा दिमाग मेडिकल में जाने के बाद टेक्नोलॉजी के मामले में और ख़त्म होता जाता है, तो मुझे कुछ भी चीज़ समझ नहीं आती। अब उसने, मैंने उसको कुछ खाने का दिया तो फिर मैं उसको कहती हूँ अब मेरा ये ठीक करके चला जाएगा। तो साथ में ऐसे ही अपनी किडनी है, रीएब्जॉर्ब 99% चीज़ें रीएब्जॉर्ब तो कर ली, लेकिन साथ में थोड़ा सा दिखावा करके दिखा रही है, H+, K+, ammonia थोड़ा बहुत रिलीज करके, थोड़ा बहुत दिखावा भी करके जा रही है। क्या कह रही है, देख बैलेंस बना रही हूँ, अब बकवास मत करियो, बिल्कुल अच्छे से बैलेंस बना रही हूँ, तो बिल्कुल बढ़िया से मस्त अपना बैलेंस बनवा के जा रही है, आयनिक और acid base balance body fluids का बनवा कर जा रही है। बैलेंस बना दिया है, अब फालतू बकवास ना करियो मेरे सामने। तो ये क्या कर रही है, ये सेक्रेशन करवा रही है, 99% रीअब्जॉर्प्शन करवा दी, लेकिन H+ जैसे, K+ जैसे चिन्नू मिन्नू सी चीजें, अमोनिया जैसी चिन्नू मिन्नू सी चीजें, ये तो टॉक्सिक सब्सटेंस और दे के चला गया, ऐसी चिन्नू मिन्नू सी चीजें दे के क्या कर रहा है, I am maintaining the balance, I am maintaining the ionic and the acid base balance of the body fluids, मैं मेंटेन करके दिखा रहा हूं तुझे। मैंने कहा अच्छा बहुत शाना है, ठीक है, इतना याद हो गया। तो क्या करती है अपनी किडनी, मैक्सिमम पोर्शन को क्या करवा लेती है, क्या करवा लेती है हम लोग के पास, रीएब्जॉर्प्शन और सेक्रीशन भी करवा के जाती है अपने साथ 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 सेक्रीशन भी करवाती है। अब नेफ्रॉन्स के बारे में बात कर लेते हैं यार। एक होती है कॉर्टिकल नेफ्रॉन, दूसरी होती है जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन, ठीक है। एक क्या होती है कॉर्टिकल नेफ्रॉन और दूसरी होती है जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन। ओके, तो कॉर्टिकल नाम से ही पता चल रहा है कॉर्टिकल रीजन में, और हमने क्या कहा था, अपने पास डीसीटी, अपनी पीसीटी, अपनी ग्लोमेरुलस, वो सब चीज़ें कॉर्टेक्स में होती हैं, कॉर्टिकल रीजन में होती हैं। अगर कॉर्टिकल रीजन में अपने पास होती हैं, मैंने ऐसा ही कहा था, इसका मतलब 85% नेफ्रॉन्स ऐसे ही होते होंगे। कुछ नेफ्रॉन्स अपने पास कैसे होते होंगे, कुछ नेफ्रॉन्स अपने पास 15% होते हैं। वो कैसे होते हैं, जक्स्टा मेडुलरी, वो थोड़े से मेडुलरी रीजन के अंदर ज्यादा होते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर क्या हो गया, लूप जो है वो कन्फाइंड होता है, लूप कन्फाइंड होता है मतलब मेडुला के अंदर ये कम जाता है अपने पास, ये कॉर्टेक्स के अंदर ही कंपैरेटिवली रहता है, जबकि ये वाला मेडुला में ज्यादा घुस जाता है। हेनलेज लूप ही जाएगा मेडुला के अंदर, मेडुलरी रीजन में जा रहा है तो अपने पास ये मेडुला में ज्यादा घुस गया, ठीक है। अगर इस पे हेनलेज लूप के ऊपर ज्यादा काम किया जा रहा है, तुम खुद सोच के देखो, अगर भगवान ने तुम्हारी चेहरे पे ज्यादा काम किया, जैसे बोला जाता है ना सुंदर लड़कियां दिमाग की ढीली होती हैं, बोला जाता है ना, तो भगवान इस पे काम कर रहा था तो इस पे काम करना भूल गया। ऐसे ही क्या हुआ, भगवान भूल जाता है, भुलक्कड़ है थोड़ा सा, तो लूप अपने पास यहाँ पर क्या हो गया, लूप को बनवाते बनवाते, हेनलेज लूप को बड़ा बनवाते बनवाते पीसीटी को बनाना भूल गया।
तो इसीलिए परफेक्ट तो भगवान भी नहीं है, तुम क्या अपने आप को परफेक्ट बनाने की कोशिश करते हो, तो परफेक्ट तो अपने पास भगवान भी यहाँ पर नहीं है। तो 3 पॉइंट्स आप लोगों को याद हो गए। क्या क्या 3 पॉइंट्स तुम लोग को याद हो गए? एक हुआ cortical nephrons, 85% cortical nephrons, juxta medullary 15%, ठीक है, 15% अपने पास। पीसीटी इसके अंदर ठीक ठाक होंगी, इसमें पीसीटी बनवाना भूल जाएगा। हैनलेज लूप को बड़ा बनवा देगा, जबकि हैनलेज लूप इसके अंदर अपने पास ज्यादा नहीं डेवलप्ड होगी, ठीक है। और एक होती है अपने पास वासा रेक्टा। वासा रेक्टा इसके अंदर नहीं होती है, इसके अंदर होती है। वासा रेक्टा का मतलब पता है क्या है? ये हैनलेज लूप के साइड में जो ये पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज अगर इसके पैरेलल चले ना, उसके पैरेलल पैरेलल, उसके पैरेलल पैरेलल, उसके पैरेलल पैरेलल, तो उसको बोला जाता है वासा रेक्टा। जो वो पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज अपने हैनलेज लूप के साइड में ऐसे जा रही थी ना, पैरेलल पैरेलल जा रही थी, अगर वो पैरेलल पैरेलल चली जाए उसको बोला जाता है वासा रेक्टा। तो अगर ये चीज़ अच्छे से वेल डेवलप्ड है तो इनको भी पैरेलल जाने में आसान रहेगा, कैपिलरीज को भी उसके पैरेलल जाने में आसान रहेगा। तो वासा रेक्टा अपने पास क्या होगी, इसके अंदर अच्छे से होती है, जबकि इसके अंदर वासा रेक्टा नहीं होती है। सभी लोगों को याद हो गया नेफ्रॉन्स के अंदर अपने पास क्या क्या होगा, cortical nephrons, juxta medullary nephrons, कैसे चीजें होंगी, क्या क्या चीजें होंगी, ठीक है। तो ये अपने पास था एफरेंट, ये अपने पास था इफरेंट, ये हम लोगों के पास है हमारी यहाँ पे डीसीटी, ये अपने पास है लूप ऑफ हेनले, इसको कहेंगे रीनल कैप्सूल या फिर माल्फीजियन बॉडी, अपने पास बॉमेंस कैप्सूल के साथ ग्लोमेरुलस को मिला के। ये अपनी पीसीटी है, ये अपनी हेनलेज लूप है, ये अपनी डीसीटी है, ये अपनी कलेक्टिंग ट्यूबुल है, ये तो सब तुम्हें पता ही है। उसके बाद अब बात करते हैं हर अलग अलग। यार कोई दी को पर्सनली जानता है क्या? हाँ यार मैं जानती हूँ दी को पर्सनली। बोलो क्या काम है तुम्हें, बोलो क्या काम है तुम्हें दी के साथ? मैं जानती हूँ पर्सनली, बोलो क्या प्रॉब्लम है? पड़ोसी हैं? अच्छा, मेरे पड़ोस में तो कुत्ता रहता है, तू है क्या? मैं इतने दिन से सोच ही रही थी ये कुत्ता है कौन, आज समझ में आया तू ही है वो, अब समझ आया। चलो देखो, अब देखो पीसीटी, पीसीटी अपने पास यहाँ पर क्या होगा, पीसीटी हम लोग के पास करवाती है रीएब्जॉर्प्शन। क्या करवाती है हम लोग के पास? रीएब्जॉर्प्शन, ठीक है। सीधी सी बात है यार, रीएब्जॉर्प्शन तो करवाएगी ही करवाएगी, लेकिन सबसे ज़्यादा रीएब्जॉर्प्शन यही करवा लेती है। मम्मी ने किचन में खाना दिया, खाना देते ही जैसे ही किचन के बाहर आते हैं, दे दे अभी है, थोड़ा सा दे दे अभी है, थोड़ा सा दे दे, भाई वहीं पे सारा का सारा खाना छीन लेता है। तो जैसे ही अपन जैसे ही अपन कैप्सूल से बाहर निकले, कैप्सूल से बाहर निकलते ही पीसीटी अपने पास है, पीसीटी में पहुंचते ही भाई सारा खाना मांग लेता है, तो अपने पास मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन यहाँ पर हो जाती है, ठीक है। तो जितना भी ग्लूकोज है, फैटी एसिड है, अमाइनो एसिड है, वो सब की सब चीज़ें यहाँ पर, जितने भी असेंशियल एलिमेंट्स हैं, 70 to 80% nutrients, सब के सब ऑलमोस्ट एक्टिवली उठा लेता है। अब जैसे ही तुम किचन से बाहर निकले, किचन से बाहर निकलते ही तुम्हारा भाई क्या कहेगा, दे दे अब सारी चीज़ें, दे दे अब सारी चीज़ें, दे देंगे हम लोग यहाँ पे। तो अपने पास यहाँ पर क्या होगा, सारी की सारी तुम लोग दे दोगे, लेकिन बदले में उसको थोड़ी सी एनर्जी भी स्पेंड करनी पड़ेगी तुम्हारे ऊपर, राइट। और पानी 60 to 65% water और क्लोरीन आयन वो पैसिवली उठते हैं। कौन कौन? Water and chlorine. अब खुद देखो यहाँ पर क्लोरीन को पैसिवली कैसे याद रखें दीदी? क्लोरीन Cl, Cl मतलब कल, कल मतलब तुम्हारा भाई बोल के चला गया आज नहीं यार कल, तो कल कर दूंगा, कल पक्का कर दूंगा। अगर कल पक्का कर दूंगा कह दिया तो अब उसको एनर्जी स्पेंड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी उसी टाइम पे, क्योंकि तुम्हें क्या लगेगा, इसका मतलब कल कर देगा, चल ठीक है आज तो ले ले कल कर दे, उसको कोई एनर्जी लगाने की जरूरत नहीं पड़ी। और वाटर तो यार फ्री का ही होता है, वाटर तो कोई भी किसी को भी दे सकता है, वो तो पैसिवली अपने पास ऑस्मोसिस से हो गई, सिंपली हो गई पैसिवली, वो पैसिवली होगा, बाकी सारी चीजें एक्टिवली। याद हो गया? याद हो गया तुम लोगों को ये अच्छे से? क्या सभी लोगों को ये अच्छे से याद हो गया? तो अपने पास रीएब्जॉर्प्शन मैक्सिमम कहां पर होती है? पीसीटी के अंदर होती है, ठीक है। पीसीटी में मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन होती है, मैक्सिमम पोर्शन की एक्टिवली होती है, लेकिन अगर भाई ने कह दिया कि कल दूंगा तब भी उसको एनर्जी स्पेंड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, और 60 to 65% water होगा तब भी उसको एनर्जी लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो कैसे हो गया हम लोग के पास ये पैसिवली, पैसिवली। पीसीटी सभी लोगों को याद, ठीक है, ठीक है, ओके। डीसीटी अपने पास क्या होता है? डीसीटी सेलेक्टिव या फिर कंडीशनल रीएब्जॉर्प्शन। अब लास्ट में पहुंच गए। अब तुम खुद सोच के देखो, ये किचन था, किचन में तुम्हारी मम्मा ने तुमको अच्छे खासा चीज़ें दी खाने के लिए। उसके बाद क्या हुआ, पीसीटी से बाहर जैसे ही तुम किचन से बाहर निकले, पीसीटी में सारी की सारी चीज़ें क्या कर ली तुम्हारे भाई ने, रीएब्जॉर्ब करवा ली, रीएब्जॉर्ब करवा ली, ठीक है, ठीक है। उसके बाद अपने पास क्या हुआ, उसके बाद हम लोगों के पास आगे गए आगे गए। अब अगर उसको कमी पड़ जाएगी, अगर उसको अभी भी उसको पानी की ज़रूरत होगी, कुछ खाने पीने की अभी भी उसको ज़रूरत होगी, कि नहीं हमेशा तो नहीं आता। ये क्या हो गया, ये तुम्हारा कमरा मान के चलो, फिर आता है वो तुम्हारे कमरे में मांगने, वो क्या करने आता है, फिर तुम्हारे कमरे में वो मांगने आएगा। तो अपने पास डीसीटी वाले केस के अंदर क्या हो गया, डीसीटी वाले केस के अंदर क्या हो गया, हम लोग के पास यहाँ पे सेलेक्टिव या फिर कंडीशनल रीएब्जॉर्प्शन होगी। कुछ पर्टिकुलर कंडीशंस के अंदर रीएब्जॉर्प्शन वो करवाएगा under the influence of ADH, RAS, aldosterone. उसको तुम्हारी खुशी रास नहीं आई, उसको तुम्हारी खुशी रास नहीं आई, इसीलिए वो फिर आ गया तुम लोगों से रीएब्जॉर्प्शन करवाने। तो सबसे पहले kitchen, kitchen is our Bowman's capsule. Bowman's capsule के अंदर सबसे पहले फिल्ट्रेशन हुआ था, तुम्हारी मम्मा ने फिल्टर करके तुम दोनों को खाना खाने के लिए दे दिया था। फिर क्या करें, हम लोग आगे पहुंचे, जैसे ही किचन से निकले तुम्हारे भाई ने तुम्हारा मैक्सिमम खाना तुमसे छीन लिया, थोड़ी सी एनर्जी स्पेंड करके। किन दो चीजों पे एनर्जी स्पेंड करने की जरूरत नहीं पड़ी, वाटर के ऊपर और कल कहकर, CL कहकर एनर्जी स्पेंड करने की जरूरत नहीं पड़ी। फिर क्या हुआ, फिर कुछ पर्टिकुलर कंडीशन अपने पास वहां पर होंगी, तो कंडीशन वाले केसेस में वो तुम्हारे कमरे से तुमसे खाना मांगने आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मान लो हम लोग किसी डेजर्ट में गए हुए हों, वहां पे हमारी बॉडी को पानी को थोड़ा कंजर्व ज्यादा करना पड़ता है। मान लो मैं यहाँ पे बैठी हूँ, मुझे उतनी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर अपने पास नॉर्मली तो वहाँ कोई रीअब्जॉर्प्शन नहीं होता, अभी मेरी डीसीटी में नॉर्मली कोई रीअब्जॉर्प्शन नहीं हो रहा, लेकिन मैं वहाँ चली गई, मान लो मेरे आसपास कोई पानी नहीं है, रेगिस्तान में चली गई, वहाँ पे क्या है, वहाँ पे मुझे पानी की ज़रूरत है, कंडीशन एक चेंज हो गई। तो अब की बार पीसीटी में जितना रीअब्जॉर्प्शन होता था वो तो हो गई, लेकिन अब की बार मुझे पानी को बचाने की ज़रूरत है, इसीलिए उस पर्टिकुलर कंडीशन के ऊपर मुझे पानी बचाने की ज़रूरत है, इसीलिए इसको बोला जाता है कंडीशनल रीएब्जॉर्प्शन। इसीलिए ये क्या है हम लोग के पास, this is termed as conditional reabsorption. एक ऐसी कंडीशन पे हमें रीएब्जॉर्प्शन करवाने की जरूरत पड़ी जो नॉर्मली नहीं होती थी, ठीक है। उसको कौन कौन करता है, तीन चीजें उसको संभाल रही होती हैं, एडीएच, रास और अपने पास क्या हो गया, एल्डोस्टेरॉन, ठीक है। तो अपने पीसीटी के अंदर मोर रीएब्जॉर्प्शन, डीसीटी में कम, लेस रीएब्जॉर्प्शन अपने पास यहाँ पर होती है, ठीक है। इसमें ज़्यादा, अगर कहीं पे ज़्यादा एब्जॉर्प्शन हो रही है तो ज़्यादा माइक्रोविलाई, अगर कहीं पे कम एब्जॉर्प्शन हो रही है तो कम। तो फिल्ट्रेट क्या क्या होते हैं यार, glucose, fatty acid, amino acid, H2O ions, इन सभी चीज़ों के बारे में हमने बात कर लिया है। पीसीटी की बात कर ली, डीसीटी की बात कर ली, डन। अब बात करते हैं हेनलेज लूप के बारे में। ये था हेयर पिन जैसा हेनलेज लूप। ये क्या होता है, यहां से मोटा, फिर बीच में पतला और फिर वापस से मोटू, ऐसा होता है हेनलेज लूप। कैसा? मोटू, पतलू, फिर मोटू।
ये कौन सा लूप है? डिसेंडिंग। ये कौन सा है? असेंडिंग। तो दोनों में दो दो पार्ट हो गए। ये अपने पास डिसेंडिंग लूप का मोटू पार्ट, ये डिसेंडिंग लूप का पतलू पार्ट, ये असेंडिंग लूप का पतलू पार्ट, ये असेंडिंग लूप का मोटू पार्ट। याद? समझ गए? समझ गए? चलो ठीक है जी। तो अपने पास डिसेंडिंग लूप, इसको बोला जाता है कंसंट्रेटिंग लूप, वाटर परमिएबल ये अपने पास होता है। इसको कैसे याद रखोगे? अब हम पीसीटी के बाद गए हैनलेज लूप में। हैनलेज, ठीक है, लेज, हैनलेज, हैन जहां पर अंडे ले करती है वहां हम गए। जाते ही तुम गेस्ट हो, तुम हैन खरीदने गए थे, तो वहां पे क्या होगा, वहां पे तुम्हें पानी ऑफर किया जाएगा। वहां पे क्या किया जाएगा, तुम्हें पानी ऑफर, लो पानी पी लो। उसके बाद ही क्या होगा, उसके बाद ही कुछ खाने पीने के इलेक्ट्रोलाइट्स, चिप्स वगैरह बाद में आएंगे, फिर पानी नहीं आएगा। पानी जाते ही आता है ना, पानी जाते ही आता है, जाते ही पानी आता है, तो पानी अपने पास यहाँ पर आता है। तो इस केस के अंदर अपने पास क्या होगा, यहाँ पे वाटर परमिएबल, और दूसरे वाले पोर्शन के अंदर वाटर इम्परमिएबल। पहले वाला पोर्शन, तुम किसी गेस्ट के घर जाते हो तो जाते ही तुम्हें पहले पानी दिया जाता है ना, उसके बाद तुम लोगों को खाने, चिप्स विप्स खाने के और चीज़ें बाद में दी जाती हैं, ठीक है। तो इसके अंदर ये अपने पास क्या होता है, डिसेंडिंग लूप, कंसंट्रेटिंग लूप। दूसरा पोर्शन अपने पास क्या होता है जो कि इम्परमिएबल होता है वाटर के लिए, वो अपने पास क्या हो गया, असेंडिंग लूप, डिलीटिंग लूप। ठीक है, ठीक है, डन डन हो गया याद। चलो, descending loop, ascending loop, concentrating, diluting, water permeable, water impermeable. अगर वाटर के लिए इम्परमिएबल है तो किसके लिए परमिएबल होगा, इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए परमिएबल। सभी लोगों को याद हो गया कि नहीं हो गया इतना पोर्शन? क्या सभी लोगों को पीसीटी याद? पीसीटी में मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन करवाई थी, मोस्टली कैसी थी अपने पास, एक्टिव H2O की और Cl की पैसिव थी। उसके बाद अपने पास हैनलेज लूप आई। हैनलेज लूप में एक डिसेंडिंग एक असेंडिंग, इसमें मोटू पतलू मोटू पतलू, दो पोर्शंस अपने पास यहाँ पर होते हैं। पहले पानी पूछेंगे, पानी पूछेंगे, पानी पूछेंगे तो तुमने उनकी जिंदगी को क्या कर दिया, उनका पानी तुमने ले लिया, ले लिया मतलब उनकी जिंदगी को तुमने कंसंट्रेट कर दिया, कम कर दिया तुमने वहां पर पानी। और दूसरे वाले पोर्शन के अंदर तुमने वहां चिप्स खाए, डाइल्यूटिंग अपने पास यहाँ पर हो गया। लास्ट फिर अपने पास डीसीटी आई थी। डीसीटी में जनरली रीअब्जॉर्प्शन अपने पास नहीं होगी, पर्टिकुलर कंडीशन पे होगी, कंडीशनल रीअब्जॉर्प्शन। एंड नेक्स्ट अपने पास है कलेक्टिंग डक्ट। कलेक्टिंग डक्ट क्या करती है, कलेक्ट करती है H2O absorbed if necessary, अगर जरूरी हो तो वाटर यहां पर एब्जॉर्ब होता है। यूरिया, यूरिया भी अपने पास यहाँ पर होता है रीएब्जॉर्ब, जो कि ऑस्मोलैरिटी मेंटेन करने में हेल्प करता है। तो इसका मतलब डीसीटी के बाद कलेक्टिंग डक्ट, इन चीज़ों के अंदर जनरली कुछ नहीं हो रहा था, लेकिन डीसीटी में और कलेक्टिंग डक्ट में अगर ज़रूरत होती है, कुछ पर्टिकुलर कंडीशंस ऐसी क्रिएट हो जाती हैं कि हमें पानी को कंजर्व करने की ज़रूरत है, तो उन केसेस के अंदर इन दोनों जगहों पर वाटर रीएब्जॉर्ब होता है। ठीक है, ठीक है, डन डन। तो अपने पास क्या हो गया, एक बार देखो वापस से, यहाँ पे क्या था हम लोगों के पास, मैं तुमको इस डायग्राम में बताती हूँ। सबसे पहले अपने पास क्या है, ये है हमारी पीसीटी। सब अपना मैक्सिमम काम यहीं पर हमने निपटा दिया था। यहीं पर अगर अपन ने निपटा दिया था तो इस केस के अंदर अपनी यहाँ पर रीएब्जॉर्प्शन कंप्लीट हो गई थी। उसके बाद क्या हुआ हम लोगों के पास यहाँ पर किस किस की रीएब्जॉर्प्शन, वैसे तो मैक्सिमम एक्टिव थी, लेकिन H2O और Cl- की कैसी थी, पैसिव थी। फिर हम लोग आए हेनलेज लूप में, हेनलेज लूप में descending part, ascending part, Motu Patlu, Motu Patlu, ठीक है। इसके अंदर क्या क्या होगा अपने पास, इस वाले केस में H2O reabsorb होगा, इस वाले केस में आयंस होंगे। फिर अपना DCT collecting tubule, DCT और कलेक्टिंग ट्यूब्यूल के अंदर कुछ पर्टिकुलर कंडीशंस पे ही वाटर रीएब्जॉर्ब होगा, कुछ पर्टिकुलर कंडीशंस पे ही वाटर अपना रीएब्जॉर्ब होगा, और कलेक्टिंग डक्ट के अंदर यूरिया भी अपने पास यहाँ पर क्या हो रहा होता है, रीएब्जॉर्ब हो रहा होता है। ठीक है, तो अपने पास यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पे हम लोगों के पास होता है counter current mechanism. Counter current mechanism का मतलब ये अपनी जो हेनलेज लूप थी और इधर इसके पास में यूरिन को और ज़्यादा कंसंट्रेटेड अगर मुझे बनाना हो तो काउंटर करंट मैकेनिज्म, मतलब एक में इस डायरेक्शन में काउंटर करंट, काउंटर करंट का मतलब काउंटर करना, एक दूसरे को एनकाउंटर। एनकाउंटर हम कब करते हैं, मैं इधर से जा रही हूँ और तुम सामने अपने एक्स को एनकाउंटर किया, काउंटर किया, मतलब वो इधर जा रहा था, तुम इधर जा रहे थे, एक उस डायरेक्शन में जा रहा था और दूसरा उस डायरेक्शन में। काउंटर करंट मैकेनिज्म, इसको क्या बोलेंगे, काउंटर करंट मैकेनिज्म। और किस में हेल्प करेगा, वाटर को और ज़्यादा रीएब्जॉर्ब करने में और ज़्यादा अपने यूरिन को कंसंट्रेटेड बनवाने में। तो जितने भी अपने सॉल्ट्स हैं, इलेक्ट्रोलाइट्स हैं, वो ऑल्सो रीएब्जॉर्ब हो जाते हैं ऑस्मोलैरिटी को मेंटेन करने के लिए। ऑस्मोलैरिटी को मेंटेन करने के लिए वो क्या हो जाते हैं, रीएब्जॉर्ब हो जाते हैं। इस चैप्टर के अंदर अगर मैं कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा पढ़ा रही हूँ तो उन एक्स्ट्रा चीज़ों की ज़रूरत है, उन एक्स्ट्रा चीज़ों की ज़रूरत है। तो बहुत सारा आउट ऑफ एनसीईआरटी मत करो। neet में आउट ऑफ एनसीईआरटी हो गया वो चलेगा तुम्हें, क्या लिख रहे हो यार आउट ऑफ एनसीईआरटी? अगर कोई चीज़ पढ़ाई जा रही है मतलब वो ज़रूरी है ना। और मैं तुम लोगों से 2 घंटे से फालतू भी नहीं मांग रही, 50 घंटे भी नहीं मांग रही। रोने क्यों लग जाते हो अगर कोई भी चीज़ एनसीईआरटी से बाहर से आ जाती है तो? neet में आ गया फिर मेन अपना फोकस है कि अपना neet में कोई ऐसा क्वेश्चन ना आए जो आउट ऑफ एनसीईआरटी हो। अभी बेशक आउट ऑफ एनसीईआरटी चीज़ें मिल जाएं, ठीक है, फाइनली अपन बात करते हैं किडनी के रेगुलेशन की। तुम्हें एक तो पता ही है, एक तो कौन करते हैं अपने JGA sales, किस किसने बनाए थे जक्स्टाग्लोमेरुलर सेल्स अपने, जक्स्टाग्लोमेरुलर एपरेटस अपना DCT ने और एफरेंट ने मिलकर। एक अपना क्या करता है, हाइपोथैलेमस कंट्रोल करता है इसको, और एक थोड़े बहुत एक्सटेंट के लिए हार्ट भी, कुछ एक्सटेंट के लिए अपने पास यहाँ पर हार्ट भी इसको कंट्रोल करता है। तो अब क्या हुआ, अब हम लोगों के पास यहाँ पे वॉल्यूम अगर चेंज होनी स्टार्ट हुई, ठीक है, वॉल्यूम अगर चेंज होनी स्टार्ट हुई, ब्लड वॉल्यूम अगर अपनी चेंज होनी स्टार्ट हुई, आयनिक कंसंट्रेशन अपनी यहाँ पर चेंज होनी स्टार्ट हुई, तो उस केस के अंदर क्या हो जाते हैं हमारे ऑस्मो रिसेप्टर्स। ऑस्मो रिसेप्टर्स का मतलब जो ऑस्मोलैरिटी को डिटेक्ट करते हैं, जो ऑस्मोलैरिटी को डिटेक्ट करते हैं उनको क्या कर देंगे, उनको एक्टिवेट कर देंगे, ठीक है, उनको एक्टिवेट कर देंगे। अब वो एक्टिवेट करते ही इन चीजों को एक्टिवेट करेंगे, किन किन को, देखो regulation of kidney function, kidney के फंक्शन की रेगुलेशन कौन कौन करेगा, एक अपना दिल करेगा, एक अपना हार्ट करेगा, हाइपोथैलेमस, हार्ट, हाइपोथैलेमस और जक्स्टाग्लोमेरुलर एपरेटस ऑलरेडी आप लोग पढ़ चुके हो, जक्स्टाग्लोमेरुलर एपरेटस ऑलरेडी आप लोग पढ़ चुके हो, तो heart, juxtaglomerular apparatus, hypothalamus, heart, hypothalamus, juxtaglomerular apparatus. तो जैसे ही ब्लड के वॉल्यूम में चेंज हुआ, जो अपने पास किस में आ रहा था, एफरेंट में पास होके आ रहा था, अपने ग्लोमेरुलस में पास होके आ रहा था, उसमें जैसे ही चेंज अपने पास हुआ तो वहां पर हमारे रिसेप्टर्स क्या हो जाएंगे, एक्टिवेट हो जाएंगे, ऑस्मो रिसेप्टर्स एक्टिवेट हो जाएंगे। वो क्या कहेंगे, वो हाइपोथैलेमस को कहेंगे भाई फटाफट से ADH बनवा। अभी जब तुम लोग केमिकल हार्मोन्स वाला चैप्टर पढ़ोगे ना, उसमें देखोगे कि ADH anti diuretic hormone, anti diuretic hormone अपना पिट्यूटरी से हाइपोथैलेमस उसको बनाता है, पिट्यूटरी तक भेजता है, ठीक है। तो ADH अपने पास कहां पर बना था, ADH हम लोग का स्टिमुलेट किसने, हाइपोथैलेमस को स्टिमुलेट किया, और उसकी वजह से क्या हुआ, ADH अपना रिलीज हुआ। और ADH क्या होता है, anti diuretic, anti diuretic, diuresis का मतलब होता है लॉस ऑफ वाटर, ड्यूरेसिस का मतलब क्या होता है, loss of water. Loss of water अपने पास है, उसको वापस से रीएब्जॉर्ब करना, वापस से रीएब्जॉर्ब करना एंटी ड्यूरेटिक। तो फैसिलिटेट्स वाटर रीएब्जॉर्प्शन और डायरेसिस को प्रिवेंट करता है। वैसोप्रेसिन अपने पास यहाँ पे आएगा anti diuretic hormone, anti diuretic hormone. तो एक्सेसिव लॉस अगर फ्लूइड का हम लोगों के पास हो जाएगा, मान लो क्या हो जाए, मेरी बॉडी से बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है, तो उसकी वजह से क्या होगा, मेरी बॉडी रिसेप्टर्स को एक्टिवेट करेगी। वो क्या कहेगी, हाइपोथैलेमस अंकल, हाइपोथैलेमस अंकल, बहुत ज़्यादा पानी, बहुत ज़्यादा पानी यहाँ पे लॉस हो रहा है। तो वो क्या कहेगा, एडीएच भाई ड्यूरेसिस हो रहा है, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा ड्यूरेसिस हो रहा है, प्लीज़ उसको बचा। तो एंटी ड्यूरेटिक हार्मोन यहाँ पर रिलीज होगा और वो उसको क्या कर लेगा, अब वापस से लॉस नहीं होने देगा, जिसकी वजह से ब्लड की वॉल्यूम क्या हो जाएगी, वापस से बढ़ जाएगी। ब्लड की वॉल्यूम वापस से बढ़ते ही अब हम लोग क्या कहेंगे, अब हम कहेंगे ऑस्मोरिसेप्टर्स अब बंद हो जाओ। ऑस्मोरिसेप्टर्स को अब हम लोग बंद कर देंगे तो एडीएच का रिलीज भी बंद हो जाएगा। एडीएच का रिलीज भी क्या हो जाएगा, बंद। समझ गए तुम लोग? फॉर एग्जाम्पल मेरे पास बहुत ज्यादा ड्यूरेसिस हो रहा था मेरी बॉडी में, अब क्या हुआ, जितना भी मेरी बॉडी का ऑस्मोलैरिटी डिस्टर्ब हो गया, तो जितने भी ऑस्मोरिसेप्टर्स हैं वो उस चीज को क्या करेंगे, डिटेक्ट करेंगे। डिटेक्ट करते ही अपने पास क्या कहेंगे, डिटेक्ट करते ही हम लोगों के पास वहां पे क्या कहेंगे, हाइपोथैलेमस अंकल फटाफट से कुछ करो। तो उन्होंने कहा अच्छा ड्यूरेसिस हो रहा है तो उसके खिलाफ एंटी ड्यूरेटिक हार्मोन रिलीज करवा देते हैं, वापस से रीएब्जॉर्प्शन वहां पर बढ़ जाएगी। रीएब्जॉर्प्शन अपने पास वहां पर बढ़ गई, उसकी वजह से ब्लड वॉल्यूम मेरा वापस इंक्रीज कर जाएगा, वापस से नॉर्मल हो जाएगा। ऑस्मोरिसेप्टर्स वहां पे क्या करेंगे, अब बंद हो जाएंगे। चलो ठीक है जी, बंद हो गए, और एडीएच का रिलीज भी क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। तो एडीएच क्या करता है, किडनी को अफेक्ट करता है ब्लड वेसल्स के ऊपर कॉन्स्ट्रिक्टरी अफेक्ट डालकर। ब्लड वेसल्स, अब मुझे ब्लड वहां से ज्यादा बहाना है ना, तो वहां पे क्या करेंगे अपन, क्या करेंगे अपन यहाँ पे, एडीएच अफेक्ट किडनी। कैसे किडनी को कैसे अफेक्ट करता है, कॉन्स्ट्रिक्ट कर देता है ब्लड वेसल्स को। अब तुम एक बात बताओ, किसी पहले तो इस मोटी पाइप से, इतनी मोटी पाइप से तुम पानी को भेज रहे थे, अब तुमने इतनी पतली पाइप से भेजना स्टार्ट किया, तो क्या अब उसी पानी को तुम्हें भेजना है, तो उस पानी का भेजने का स्पीड बढ़ जाएगा। तुमने कभी पाइप ली है, कभी पाइप ली है? पाइप ऐसे बाहर होते हो, तुम्हारा पानी इतनी दूर जाके गिर रहा होता है, उसको आगे से ऐसे दबा देना, आगे से दबाते ही तुम्हारा जो पानी है वो ऐसे दूर मस्त जाता है, इतनी दूर ऐसे दूर कूद के पड़ता है। भिगाया होगा कितनी बार तुम लोगों ने अपने भाई बहनों को, ठीक है। तो ऐसे ही क्या करती हैं ये ब्लड वेसल्स करती हैं। अपने पास क्या था, पहले तो ब्लड वॉल्यूम नॉर्मल जा रहा था, फिर क्या कर दिया उसने, ऐसे कॉन्स्ट्रिक्ट कर दिया, उसको दबा दिया, दबाते ही अब तेज स्पीड से जाना स्टार्ट हो जाएगा, जिसकी वजह से प्रेशर बढ़ गया, ब्लड का प्रेशर बढ़ गया, तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट बढ़ गया, उसकी वजह से हमारा जितना भी काम था उसका स्पीड बढ़ गया। यही पाइप में हम यूज कर रहे हैं। और भगवान देखो, भगवान को कितना नॉलेज है, फिजिक्स का नॉलेज, बायो का नॉलेज, मतलब क्या मस्त बॉडी बनाई है, क्या क्या सोच के बनाई होगी, तुम सोच के देखो, ठीक है। तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट अपने पास क्या हो गया, ये एक तो हो गया रेगुलेशन इससे, एक तो रेगुलेशन अपने पास किसने किया, हाइपोथैलेमस ने। दूसरा रेगुलेशन हमारा जेजी सेल्स भी कर सकते हैं। जेजी सेल्स कैसे करते हैं, जेजी सेल्स हम लोगों के रेनिन रिलीज करते हैं, एक एन वाला एन, एक एन वाला एन होगा अपने पास यहाँ पे। जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स ऑलरेडी बता चुकी हूँ, जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स किस किस से बने होते हैं, एफरेंट से एंड डीसीटी से। ये क्या करते हैं, रेनिन रिलीज करवाएंगे। रेनिन क्या करेगा, एंजियोटेंसिनोजन को एंजियोटेंसिन 1 में कन्वर्ट करेगा, एंजियोटेंसिन 1 एंजियोटेंसिन 2 में कन्वर्ट होगा। एट लास्ट ये भी वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन करवा रहा होगा। वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन करवाते ही वही रेट क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट फिर से बढ़ गया। हो गया याद, हो गया याद, डन। ये भी याद कैसे जेजी सेल्स ने कैसे काम किया, जेजी सेल्स ने रेनिन रिलीज करवाया एंजियोटेंसिन को, एंजियोटेंसिनोजन 1, एंजियोटेंसिनोजन 2, और एट लास्ट तो हमें क्या करवाना है, एट लास्ट हम लोगों को वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन करवानी है। एट लास्ट क्या करवानी है, वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन करवानी है। वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन हमने करवा दी, that's it. तो एंजियोटेंसिनोजन 2 क्या करता है, एड्रीनल कॉर्टेक्स को स्टिमुलेट करता है। एड्रीनल कॉर्टेक्स अपने पास वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन बता तो दिया, वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन अभी तो बताया है, जैसे पाइप आगे दबाते हो, बैक करके देखो, आपने देखा नहीं शायद। तो रिलीज क्या करता है, ये एल्डोस्टेरोन रिलीज करता है, जिसकी वजह से Na का और वाटर का रीएब्जॉर्प्शन डीसीटी से बढ़ जाता है। ये है कंडीशनल, एक पर्टिकुलर कंडीशन पे जो डीसीटी से चीज़ें हो रही थी वो ऐसे हो रही थी, जो उस पर्टिकुलर कंडीशन पे हमने डीसीटी से चीज़ें उठवाई थी ना, वो ऐसे उठवाई थी, causes reabsorption of Na+ and water from DCT। DCT से अपने पास यहाँ पे उठवाया, जिसकी वजह से हमारा ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट बढ़ गया। इसको बोला जाता है रेनिन और एंजियोटेंसिन का मैकेनिज्म, रेनिन एंड एंजियोटेंसिन का मैकेनिज्म, रेनिन एंजियोटेंसिन मैकेनिज्म। आसान है, आसान है, ठीक है, आसान है बिल्कुल। चलो ठीक है, तो increase in blood flow to atria. अब मान लो मेरे दिल तक, एट्रिया तक ब्लड का फ्लो, अब इन सभी की सभी चीजों में मैंने क्या करवा दिया, ये जितनी भी कंडीशंस में मैं बात कर रही थी, क्या इन सभी में ब्लड का फ्लो बहुत ज्यादा बढ़ रहा था? क्या इन सभी में ब्लड का फ्लो बहुत ज्यादा बढ़ रहा था? तो उसकी वजह से मेरे एट्रिया में भी ब्लड बहुत ज्यादा जाना स्टार्ट हो गया। उसकी वजह से क्या होगा, मेरे पास यहाँ पर एट्रियल न्यूरेटिक फैक्टर रिलीज होगा। वो क्या कहेगा, नहीं यार वैसो डायलेशन करो वापस से। अब तुमने क्या कर रखी थी, तुमने यहाँ पे ऐसे पाइप दबा रखी थी, तुम्हारा भाई कहेगा अरे यार मत मार, तो तुम क्या करोगे, वापस से रिलीज कर दोगे, वैसो डायलेशन कर दोगे, ब्लड प्रेशर कम हो जाएगा। इसका मतलब अगर रेनिन एंजियोटेंसिन अपना ज्यादा ब्लड फ्लो करवा दे तो एट्रियल न्यूट्रेटिक फैक्टर क्या करता है, उसको कंट्रोल करता है। तीन चीजें अपने पास हो गई। कौन कौन सी तीन चीजें हम लोगों के पास हो गई? चीज नंबर जो 1 थी हमारे पास, वो क्या थी, वो अपने पास कैसे करवाया था हम लोगों ने, वो हम लोगों ने करवाया था अपना हाइपोथैलेमस से। हाइपोथैलेमस ने क्या किया था, एडीएच रिलीज किया था, anti diuretic factor.
Anti diuretic hormone. उसने क्या किया था, ड्यूरेसिस से प्रिवेंट किया था, वाटर के लॉस को बचा लिया था। दूसरा अपने पास क्या है, दूसरा हम लोगों के पास यहाँ पर क्या है, ये अपने पास है जेजी सेल्स। जेजी सेल्स ने रेनिन निकाला एंजियोटेंसिनोजन को, एंजियोटेंसिन 1, एंजियोटेंसिन 2, वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन बढ़वा दिया। ऐसे मैंने क्या कर दिया, कॉन्स्ट्रिक्शन कर दिया। पानी क्या करने लग गया, बहुत स्पीड से, बहुत स्पीड से पानी जो है वो बहना स्टार्ट कर गया, ब्लड का फ्लो बढ़ गया मेरे पास, कंडीशन जो है वो वापस से नॉर्मल हो गई। अब मम्मा ने देखा बहुत ज्यादा ब्लड फ्लो कर रहा है, मम्मा कौन है, हार्ट, दिल कौन है, मम्मा है। उसने क्या कहा, यार बहुत ज्यादा पानी का फ्लो कर रहा है, ये इसको बहुत ज्यादा तंग कर रही है। मम्मा क्या कहेगी, नो नो, वो क्या करेगी, आंखें दिखाएगी तुम्हें, atrial anti natriuretic factor release करेगी। एट्रियल न्यूरेटिक फैक्टर क्या करेगी, वो रिलीज करेगी। उसकी वजह से तुम क्या करोगे, उसकी वजह से तुम वापस से उस पाइप को छोड़ दोगे, वापस से डायलेशन हो जाएगी। जैसे वाटर का प्रेशर कम हो गया था, ऐसे ही ब्लड का प्रेशर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इसको क्या बोला जाता है, रेनिन एंजियोटेंसिन मैकेनिज्म। ठीक है, लास्ट अपने पास है मिक्चुरेशन। मिक्चुरेशन का मतलब जितना भी यूरिन अपना बना था यूरिनरी ब्लैडर उसको लेकर जाएगी। जैसे ही मिक्चुरेशन का मतलब रिलीज करना, यूरिन को रिलीज करना, जैसे ही सेंट्रल नर्वस सिस्टम सिग्नल भेजेगा तो क्या हो जाएगा, मान लो बहुत ज़्यादा यूरिन बढ़ गया, बहुत ज़्यादा यूरिन तुम्हारे ब्लैडर में हो गया। अब तुम्हारा ब्लैडर स्ट्रेच हो रहा है, बहुत ज़्यादा ब्लैडर स्ट्रेच हो रहा है, स्मूथ मसल्स तुम्हारी कॉन्स्ट्रिक्ट हो रही हैं, यहाँ पे कॉन्स्ट्रिक्शन हो रहा है, कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है अपने पास, जिसकी वजह से क्या होगा, ये सिग्नल भेजेगा और क्या कहेगा अपने पास, यूरेथ्रल स्फिंक्टर को रिलैक्स कर दो और यूरिन क्या हो जाएगा, रिलीज हो जाएगा। ऐसे ही तो होता है जब तुम लोग ऐसे ऐसे रोक के बैठे होते हो, अरे शिट शिट शिट, फिर तुम्हारा वो क्या वहाँ पे, उसके बाद क्या करेगा, अब जब तुम लोग को जैसे ही वॉशरूम मिलेगा तुम क्या करोगे, सेंट्रल नर्वस सिस्टम को बोलोगे मिल गया अब कर सकते हैं। फिर वो क्या करेगा, वो उसको इंस्ट्रक्शन भेजेगा, खुल जा सिम सिम, तो अपना जो यूरेथ्रल स्फिंक्टर है वो खुल जाएगा, रिलैक्स हो जाएगा, यूरिन रिलीज हो जाएगा। इसको कहते हैं मिक्चुरेशन। तो मिक्चुरेशन मतलब यूरिन को रिलीज करना। जो रिफ्लेक्स अपने पास, जो न्यूरल मैकेनिज्म की वजह से ये हो रहा है, उसको कहते हैं मिक्चुरेशन रिफ्लेक्स। एक रिफ्लेक्स है ना ये, जैसे ही तुम्हें ऐसे हुआ, जैसे ही तुम्हें ऐसे हुआ, ठीक है, जैसे ही तुम्हें ऐसे ऑफ हुआ, ठीक है, तो अपने पास यहाँ पे क्या हुआ, मिक्चुरेशन रिफ्लेक्स अपने पास यहाँ पे हुआ। अडल्ट ह्यूमन के अंदर 1 से 1.5 लीटर हर दिन में यूरिन जो है वो रिलीज होता है। तो यूरिन कैसा होता है यार, लाइट येलो कलर का वाटरी फ्लूइड होता है, सबको पता है पीएच, ये वाटरी फ्लूइड होता है, येलो कलर का होता है, पीएच इसका 6। और यूरिया कितना रिलीज होता है एक दिन के अंदर, 2 से 3 ग्राम, 2.5 से 3 ग्राम, 2.5 से 3 ग्राम, ठीक है।
2.5 से 3 ग्राम। अगर ग्लूकोज यूरिन में प्रेजेंट होगा उसको क्या बोला जाता है? ग्लाइकोसूरिया। अगर कीटोन बॉडीज प्रेजेंट होंगी उनको बोला जाता है कीटोनूरिया। और ये डायबिटीज मेलाइटस के अंदर ये दोनों चीजें प्रेजेंट होती हैं। अगर मेरे यूरिन में ग्लूकोज प्रेजेंट है ना, ग्लूकोज ग्लाइकोसूरिया। अगर कीटोन बॉडीज प्रेजेंट है ना, कीटोनूरिया। ठीक है, और क्या क्या होता है? और अदर एक्सक्रीशन क्या क्या होती हैं? CO2 approx 200 ml हर मिनट में वाटर को कौन रिमूव कर रहे होते हैं? लंग्स रिमूव कर रहे होते हैं। ठीक है, लिवर अपने पास क्या करता है? सेक्रीट्स बाइल पिगमेंट सब्सटेंसेस जैसे कि bilirubin, biliverdin, cholesterol, steroid hormones, vitamins and drugs. इनको कौन एक्सक्रीट आउट करवाता है? लिवर। स्वेट क्या होता है? स्वेट के अंदर नमक, कभी स्वेट टेस्ट करके देखा है तुम लोगों ने? NaCl, urea भी होता है इसके अंदर। तो आज के बाद ना बाबू सोना जादू टोना को बोलना नहा के आए पहले, यूरिया भी है उसमें, लैक्टिक एसिड भी है उसमें, NaCl produce by sweat glands. तो primary function is to cool the surface. जब हम लोग को गर्मी लग रही होती है, फॉर एग्जांपल पंखा नहीं होता तो स्वेटिंग होने लग जाती है, ताकि मेरी बॉडी का सरफेस जो है वो कूल हो जाए, वापस से वो ठंडा ठंडा हो जाए। उसमें यूरिया भी है, ठीक है, याद रखना इसको, यूरिया भी है। और सिबेशियस ग्लैंड्स क्या होता है? सिबेशियस स्टीरॉल्स निकलेंगे, हाइड्रोकार्बन, वैक्सेस वगैरह निकल रहे होंगे अपने पास सीबम से, ठीक है, sebaceous glands, sebaceous glands. Last topic of today's class, that is disorders. Disorders अपने पास क्या क्या होते हैं? मान लो हम लोगों के पास क्या है, माल फंक्शनिंग हो गई किडनी की, जिसकी वजह से अब अगर मेरी किडनी काम नहीं करेगी तो क्या मेरी बॉडी, क्या मेरे ब्लड के अंदर यूरिया जो है वो बढ़ता जाएगा? मेरी किडनी ने काम करना बंद कर दिया तो यूरिया अगर बढ़ रहा है तो क्या मैं इस बीमारी का नाम बोल सकती हूँ यूरेमिया। मी में यूरिया बढ़ गया, यूरेमिया, यूरेमिया, ठीक है। तो अपने पास यहां पर क्या हो गया? यूरेमिया, ठीक है जी। तो malfunctioning of kidney leads to accumulation of urea in the blood and that is termed as uraemia. अब ज्यादा ऐसे यूरिया बढ़ता गया, एक्सक्रीट आउट नहीं हो पाया है, तो इसकी वजह से किडनी जो है वो फेल भी हो सकती है। इसीलिए आप लोग को सबको पता है कि हीमोडायलिसिस पे उस पेशेंट को रखा जाता है। हीमोडायलिसिस कैसे किया जाता है? अब तुम लोगों का क्या किया जाएगा, तुम लोगों का यहाँ पे अल्टीमेट मेथड क्या होता है अपने पास? वैसे तो उस पेशेंट को हीमोडायलिसिस पे लगता है, लेकिन उसके बावजूद भी अगर ऐसे काम नहीं चल रहा, कितनी बार डॉक्टर के पास जाओगे यार, कितनी बार ऐसे चीज़ों को करवाओगे, ठीक है। तो अपने पास यहाँ पर क्या हो गया, इस केस में अपने को यहाँ पे किडनी ट्रांसप्लांट भी करवानी पड़ सकती है अगर एक्यूट रीनल फेलियर यहाँ पर हो गया तो। अगर एक्यूट रीनल फेलियर अपने पास हो गया तो किडनी ट्रांसप्लांटेशन हमें करवानी पड़ सकती है, ठीक है। दूसरा रीनल कैलकुलाई। रीनल कैलकुलाई के अंदर अपने पास क्या होगा, कैलकुलाई मतलब अपना क्या बन गया यहाँ पे, स्टोन।
स्टोन, तो अपना स्टोन या फिर इनसॉल्युबल मास सॉल्ट अपने पास यहाँ पर क्या हो गया, ऑक्सलेट्स, वो किडनी में चले जाएंगे, तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा, किडनी स्टोन अपने पास बन जाएगा। किडनी स्टोन होता है मैक्सिमम लोगों के अंदर, तो इसीलिए ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए, क्योंकि जितने भी ऑक्सलेट्स वगैरह हैं वो वहाँ फंसे ना रह जाएं, पानी से निकलती रही चीज़ें, निकलती रही, ज़्यादा से ज़्यादा पानी। नेफ्राइटिस, नेफ्राइटिस का मतलब होता है सूजना, तो ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस मतलब ग्लोमेरुलस सूज गया, इन्फ्लामेशन ऑफ ग्लोमेरुलस। तो तीन चीजें अपने पास हो गई। यूरेमिया, यूरेमिया का मतलब हम लोग के पास क्या है, किडनी का माल फंक्शनिंग अपने पास हो गया यूरिया के एक्यूमुलेशन की वजह से। नेक्स्ट अपने पास है रीनल कैलकुलाई। रीनल कैलकुलाई के अंदर हम लोग के पास क्या हो गया, ऑक्सलेट्स, एक इनसॉल्युबल मास है, वो क्रिस्टलाइज हो गए, स्टोन हो गया, स्टोन बन गया हम लोग के पास किडनी स्टोन। तीसरा अपने पास है ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस, नेफ्राइटिस का मतलब सूजना, तो अपने पास क्या हो गया, किडनी का इन्फ्लामेशन। ठीक है, ये खत्म हो गया है। किसी को हीमोडायलिसिस सुनना है तो वो सुन सकता है। कैसे होता है अपने पास हीमोडायलिसिस के अंदर, देखो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, अब मेरी किडनी तो काम कर नहीं रही है, किडनी काम ना करने की वजह से अब हम क्या करेंगे, देखते जाओ, जिसको जाना है वो जा सकता है, एनसीईआरटी मतलब तुम लोगों का खत्म हो चुका है, मैं सिर्फ एक्स्ट्रा बता रही हूँ, मैं सिर्फ एक्स्ट्रा बता रही हूँ हीमोडायलिसिस के बारे में। हीमोडायलिसिस का क्या होगा, अब देखो अपने पास किडनी ने काम करना बंद कर दिया, तो अब हम क्या करेंगे, हम किडनी की जगह बाहर पास करवाएंगे। जो अपने पास यहाँ पर जो भी कन्वीनियंट आर्टरी, कोई भी एक कन्वीनियंट आर्टरी हम ले लेंगे, उससे हम क्या करेंगे, उसको इस आर्टिफिशियल किडनी के साथ जो हमने अपनी मर्जी से बनवाई है उसके साथ क्या कर देंगे, उसको जोड़ देंगे। ठीक है, तो अपने पास यहाँ पर क्या हो गया, pumped into a dialysing unit, artificial kidney में हमने ब्लड को इसमें ड्रेन करवा दिया। अब यहाँ पर अपन ने क्या करवाया, इसके अंदर ताकि ये ब्लड कोगुलेट ना हो जाए, सबसे पहले तो इस ब्लड के अंदर हमने हिपैरिन ऐड कर दिया। ब्लड कोगुलेशन नहीं होना चाहिए ना, वरना दिक्कत हो जाएगी, वरना दिक्कत अपना हो जाएगी अपने पास। यूनिट सराउंड्स, अब यहाँ पे एक सेलोफेन की कुछ ट्यूब्स होती हैं अपने पास, ऐसे कुछ सेलोफेन की ट्यूब्स हम लोग के पास होती हैं इसके अंदर, जिसके अंदर अपने पास क्या होता है, डायलिसिंग फ्लूइड होता है, जिसमें सारा फ्लूइड एग्जैक्टली सेम होता है जैसा इसमें है, एक्सेप्ट यहाँ पर अमोनिया नहीं होता। यहाँ पे हम लोग के पास जो नाइट्रोजनस वेस्ट, अगर लीवर काम कर रहा होगा तो हो सकता है वो यूरिया में भी कन्वर्ट हो जाए, तो यहाँ पे ज़्यादा बेटर होगा हम लोग बोले नाइट्रोजनस वेस्ट, N2 waste बोलते हैं। तो इनके अंदर नाइट्रोजनस वेस्ट छोड़ के बाकी जो चीज़ें इसमें थी वही चीज़ें इसमें हमने एक आर्टिफिशियल सिस्टम बनवा दिया।
इसके अंदर क्या बनवा दिया, आर्टिफिशियल सिस्टम हमने यहाँ पर बनवा दिया। कैसे बनवा दिया, हमने यहाँ पर क्या रखी, यहाँ पे कुछ सेलोफेन की ट्यूब्स रखी, ठीक है, ठीक है। तो अपने पास क्या हो गया, सेलोफेन की ट्यूब्स रखी, डायलिजिंग फ्लूइड हम लोग के पास यहाँ पे उससे सराउंड कर दिया, और वो डायलिजिंग फ्लूइड अपने पास कैसा है, वो हम लोगों के पास वहां पे सेम वैसी ही कंपोजिशन है जैसे कि अपनी प्लाज्मा की है। यहाँ पर सिर्फ नाइट्रोजनस वेस्ट नहीं है। अगर नाइट्रोजनस वेस्ट अपने पास यहाँ पर नहीं है तो इस केस के अंदर एक कंसंट्रेशन ग्रेडियंट प्रेजेंट हुआ। कंसंट्रेशन ग्रेडियंट प्रेजेंट होने की वजह से वो नाइट्रोजनस वेस्ट क्या हो जाएगा, इसके अंदर निकलकर बाहर आ जाएगा, हमारा जो ब्लड है वो क्लियर हो जाएगा। हमने हिपैरिन ऐड किया था तो अपन क्या करेंगे, एंटी हिपैरिन वापस से ऐड करेंगे और वापस से बॉडी के अंदर क्या करेंगे, वापस से बॉडी के अंदर उस ब्लड को भिजवा देंगे। एंड ये हम लोगों के पास क्या हुआ, ये हम लोगों के पास यहाँ पे एक बून साबित हुआ है। देखो सबसे पहले क्या किया, मेरी किडनी जो है उसने काम करना बंद कर दिया। उसकी वजह से मैंने क्या किया, मैंने किसी भी एक पर्टिकुलर आर्टरी को, कन्वीनियंट आर्टरी जो भी मेरी थी उससे मैंने एक आर्टिफिशियल किडनी बना ली, उस कन्वीनियंट आर्टरी को उसके साथ जोड़ दिया। उसके साथ जोड़ने की वजह से अपने पास यहाँ पर क्या होगा, अपने पास यहाँ पर क्या होगा, इसके अंदर जैसा प्लाज्मा था वही प्लाज्मा इसमें है, वही कंसंट्रेशन इसमें है, लेकिन इसमें नाइट्रोजनस वेस्ट है। नाइट्रोजनस वेस्ट ही तो मुझे फिल्टर आउट करवाना है ना, तो नाइट्रोजनस वेस्ट इसमें है लेकिन इसके अंदर नाइट्रोजनस वेस्ट नहीं है। तो अब क्या होगा, यहाँ से नाइट्रोजनस वेस्ट निकल जाएगा और निकलने के बाद यहाँ पे हिपैरिन भी ऐड किया था साथ में, और वापस से एंटी हिपैरिन ऐड करके सारा नाइट्रोजनस वेस्ट इस किडनी ने निकाल दिया और वापस क्या हो गया, वापस हम लोगों के पास वहां से बाहर निकल गया। सारा का सारा जितना भी वेस्ट अपने पास था वो वेस्ट निकल दिया हमने उस आर्टिफिशियल किडनी में और वापस से उस ब्लड को बॉडी के अंदर डलवा दिया। डन। तो ये था हम लोगों के पास total, that was all about our haemodialysis. ऐसे हीमोडायलिसिस करते हैं, ठीक है। तो अपने पास क्या हो गया यहाँ पे, हीमोडायलिसिस ऐसे अपने पास यहाँ पर हो गया। तो अब ये वाली प्रोसेस क्या हो गई, यहाँ से ऐसे अटैच किया, ये अपने पास हो गया, ये अपने पास हो गया, ये हीमोडायलिसिस था। लेकिन अगर ये सब चीज़ें भी ना हो पाए तो उस केस के अंदर अपने पास क्या हो जाएगा, उस केस के अंदर हम लोगों के पास किडनी ट्रांसप्लांट करवाना पड़ेगा, right. Thank you so much everyone, bye bye, take care. जाते टाइम एक ही काम आप लोग को होता है, कमेंट सेक्शन के अंदर प्लीज़ एक छोटा सा कमेंट आप लोग छोड़ के चले जाएं, आप लोगों की बहुत बड़ी मेहरबानी होगी। उसके अलावा मुझे आप लोगों से कुछ नहीं चाहिए, एक अच्छे से पढ़ाई कर लो और दूसरा नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर एक कमेंट छोड़ के चले जाओ, right. Thank you so much everyone, bye, take care. Make sure to join the Telegram channel and that is named by Rakshita Singh. तो Rakshita Singh नाम से वहीं पे आपको सभी नोट्स, जितनी भी क्लासेस हैं, हर चीज़ का अपडेट आपको वहाँ पर मिल जाएगा। टेलीग्राम का जो नाम है that is Rakshita Singh, right. Thank you so much, bye bye, take care, जय हिंद।
भी कोई।